हाँ जी दोस्तों, तो अपना जो ऑडिट का बिल्कुल फ्री फास्ट ट्रैक बैच चल रहा है, हाँ जी बिल्कुल फ्री फ्री वाला फास्ट ट्रैक बैच, उसके अपन आज chapter number 13 that is group audit पे पहुंच चुके हैं। हाँ जी सर, पहले तो बिल्कुल फ्री फास्ट ट्रैक बैच चल रहा है, उसकी एक खासियत है आपको, जैसे अगर आपने पहले देखा होगा तो पता होगा, अंडरस्टैंडिंग तो अपनी चली रही है, उसमें तो कोई शक ही नहीं है, क्योंकि अपने एमसीक्यूज के सीनियर्स को मेरा सॉल्व नहीं हो सकते। प्लस जहां आईसीआई मार्क्स वरना अंडरस्टैंडिंग तो चाहिए, तो उसके साथ आपको रट्टाफिकेशन भी साथ में चाहिए, वरना आपको आईसीआई भैया जी मार्क्स नहीं देंगे। मतलब आपने जब तक इनके एग्जैक्ट कीवर्ड्स और एग्जैक्ट पॉइंटर नहीं लिख दिए ना, तब तक आपको मार्क्स नहीं मिलने वाले, आप चाहे कितना भी समझ लो। और अगर एग्जैक्ट आप रट्टा, मतलब रट्टा यूं तो मारने से कुछ काम नहीं होगा, समझना भी पड़ेगा, तो अपन दोनों के दोनों साथ में लेके चल रहे हैं, ठीक है सर। तो चलो अपन शुरू करते हैं ये chapter number 13 that is group audit, जो पहले नाम से था ऑडिट ऑफ सीएफएस। क्या था सर? Audit of CFS. तो वो अपन अभी शुरू कर लेते हैं। ये अपना उसी बुक के होने वाला है जो अपने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, जो ओनली पूरी पूरी चार्ट टेबुलर कलरफुल फॉर्मेट के अंदर है, जिसमें क्वेश्चन भी साथ में। हाँ भाई, आपको अलग अलग रेफर नहीं करना कि क्वेश्चन अलग रेफर करो, कॉन्सेप्ट अलग रेफर करो, क्वेश्चन प्लस कॉन्सेप्ट दोनों साथ में ही दे रखे, दोनों मिला के ओनली 530 अप्रोक्स पेजेस की जाएगी बुक सर। ये देखो पूरी चार्ट टेबुलर फॉर्मेट के अंदर है, ये गया, उसके बाद इसके क्वेश्चन भी आ गए, उस टॉपिक के रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन थे क्वेश्चन सारे के सारे कवर हो गए, ये देख लो आप। उसके बाद ये वापस आ गया, यहाँ पे टॉपिक है, यहाँ पे इसका क्वेश्चन भी है, तो दोनों एक साथ कवर हो गया, डुप्लीकेसी रिड्यूस। ये नहीं पहले कॉन्सेप्ट रेफर करो फिर क्वेश्चन फलाना रहेगा, ऐसे नहीं करना आपको, ठीक है। अगर आपको चाहिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा। बाकी अपन सर शुरू करते हैं। सीएफएस क्या होता है सर? अपन को पढ़ा है सीएफएस में, क्या पढ़ा हूं तुमको? सीएफएस तुमको आता है ना, तुमने पढ़ा होगा 110 के हिसाब से इंडेस कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट। जब भी अपनी subsidiary joint venture joint associate होते हैं तो अपन को कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाना होता है उन एएस इंडेस को यूज लेके, बस वो का वही है सर, और कुछ भी नहीं है। या तो एएस 21 या इंडेस 110 के हिसाब से हमको प्रेजेंट करना पड़ता है to the extent of possible same format. जैसे अपन सेपरेट फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाते हैं ना, वैसे ही कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाएंगे। जैसे ए बी सी तीन सब्सिडरी जेवी वगैरह है, तो अब ये रिलायंस लिमिटेड इसका एक ग्रुप है, अब ये ग्रुप का नाम क्या है? रिलायंस लिमिटेड, इसकी बहुत सारी सब्सिडरी है, तो ये अपना स्टैंड अलोन बनाएगी, इसको क्या कहेंगे? ये जो अपना एसएफएस ये बनाएगी ना अपना फाइनेंशियल स्टेटमेंट, इसको कहेंगे stand alone financial statement SFS। ये जो ए बी सी अलग अलग अपना बनाएगी, फिर इनको ग्रुप लेवल पे पूरा कॉन्सो करेंगे, असेट प्लस लायबिलिटी सब जोड़ जुड़ा के, उसको कहेंगे consolidated financial statement, that is CFS। यहाँ पे क्या होता है एसएफएस, यहाँ पे क्या होता है सीएफएस। तो जैसा एसएफएस बनाया ना, जिस फॉर्मेट में एसएफएस एग्जैक्टली जितना पॉसिबल हो आप उसी फॉर्मेट के अंदर सीएफएस बना लेना भाई। तो अब जो सीएफएस बनता है, यहाँ पे सबकी एक इंडिविजुअल ऑडिट तो सबकी हो चुकी है, इंडिविजुअल ऑडिट सबकी एक स्टैंडअलोन ऑडिट तो कर सकती है, अपना ऑडिटर ने कर चुका है यहाँ पे। अब ये सीएफएस बनाया ना सीएफएस, इस सीएफएस की भी ऑडिट होगी भाई। उसके लिए आप चाहो तो दूसरा कोई सीएफएस ऑडिटर रख लो, या फिर पेरेंट का जो ऑडिटर है वो रख लो, वो आपकी इच्छा है। आप सीएफएस ऑडिटर अलग से रख सकते हो अगर आपको दूसरा रखना है तो ऑडिट ऑफ सीएफएस के लिए।
सीएफएस में क्या इंक्लूड होता है? कुछ नहीं भाई, balance sheet, P and L, cash flow, changes in equity का जो अपना आता है, चेंजेस इन इक्विटी वाला नोट्स जो बनता है, और कोई भी जो भी एक्सप्लेनेटरी नोट्स वगैरह वो सारे इंक्लूड होंगे, कोई बेसिक चीजें। सीएफएस मैंडेटरी होता है कंपनीज एक्ट के सेक्शन 129 सबसेक्शन 3 के हिसाब से। जब भी किसी कंपनी की एक या एक से ज्यादा subsidiary, associate company, joint venture वगैरह हो तो उसको अपने खुद के फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने के साथ साथ कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट भी बनाना पड़ेगा, और वो बोर्ड से, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर से, बीओडी से अप्रूव होगा। जब अपन एसएफएस को अप्रूव करने के लिए रखते हैं ना स्टैंडअलोन फाइनेंशियल स्टेटमेंट, उस वक्त अपन को सीएफएस को अप्रूवल के लिए भी डालना पड़ेगा कि भाई इसको भी आप अप्रूव कर दो ना एनुअल जनरल मीटिंग के अंदर, एनुअल जनरल मीटिंग में इसको भी अप्रूव कर दो ना। और जब भी आप इस अपना एसएफएस दोगे ना, मतलब सब्सिडरी का, सब्सिडरी का आपने सीएफएस रखा उनके सामने कि इसको अप्रूव कर दो हमारा कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट, उस वक्त आपका सब्सिडरी के लिए आपको एक सेपरेट स्टेटमेंट देना है कि सब्सिडरी के सेलिएंट फीचर्स क्या क्या है। एओसी वन का एक फॉर्म है कि सब्सिडरी के सेलिएंट फीचर्स क्या क्या है, वो भी आपको साथ में देना पड़ेगा, अटैच करना पड़ेगा। शेड्यूल 3 के हिसाब से बनता है, अभी मैं बताऊंगा ये क्या है। अब देखो ये पॉइंट आ गया कि ना अपने को ना जो आ, अपने को जो बनाना होता है कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट, उसकी तीन तरह की रिक्वायरमेंट है। शेड्यूल 3 बोलता है कंपनी एक्ट के हिसाब से कि आपको एसएफएस बनाना है, इंड एएस 103 110 बोलता है आपको बनाने के लिए, एएस 21 बोलता है, तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स भी आपको बोलते हैं, कंपनीज एक्ट भी आपको बोलता है बनाने के लिए। अगर कभी मान लो कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स आपको नहीं बोलता सीएफएस बनाने के लिए, अकाउंटिंग अभी तो अपने बोलते हैं, पर कभी समझो इंडिया में कोई ऐसा केस आ गया कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ने मना कर दिया, नहीं बनाने तुम्हारी इच्छा तो बनाओ बनाओ, पर तो भी शेड्यूल 3 तो बोल ही रहा है ना, तो चाहे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में कोई रिक्वायरमेंट नहीं है तो आप केवल एक शेड्यूल 3 फॉलो कर लो सीएफएस बनाने के लिए। मतलब अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में बताता है कि ये ये नोट्स होना चाहिए, फलाना और बहुत सारी चीजें बताता है, बट शेड्यूल 3 बहुत कम रिक्वायरमेंट देता है कि एक सीएफएस बना लो, नॉर्मल सी चीजें बता दो बस। बाकी इंड एएस की तो बहुत भयंकर भयंकर रिक्वायरमेंट है, ये भी नोट्स, ये भी नोट्स, ये भी नोट्स, ये भी नोट्स। अगर कभी इंड एएस प्रिस्क्राइब नहीं कर रहा है, मतलब एस इंड एएस, तो केवल शेड्यूल 3 फॉलो कर लो, हम मान लेंगे आपने अपनी पूरी रिक्वायरमेंट कर ली है, सफिशियंट है। अगर कभी सीएफएस एस के हिसाब से नहीं बनाना तो सफिशियंट है, आप केवल शेड्यूल 3 फॉलो कर लो, उस देखो हम काफी मान लेंगे। अब ये तो था कंपलसरी होता है बनाना, तो सर कुछ एक्सेप्शन तो होगी। हाँ जी सर बिल्कुल एक्सेप्शन है, कहीं ना कहीं एक्सेप्शन तो हर जगह होती है भाई, एक्सेप्शंस आर ऑलवेज there. तो आपको छूट मिल जाएगी, आपको सीएफएस नहीं बनाना किस किस के हिसाब से, शेड्यूल 3 के हिसाब से, मतलब कंपनी एक्ट के हिसाब से इस वक्त आपको सीएस सीएफएस नहीं बनाना, एस 23 के लिए हिसाब से इस वक्त शेड्यूल नहीं बनाना, इंड एएस 110 के लिए इस वक्त नहीं बनाना, ठीक है ना। ये सब अलग अलग है, जोड़ मत देना, इन तीनों को अलग अलग देखना पड़ेगा। शेड्यूल 3 के हिसाब से नहीं बनाना, पर एस 21 इंड एएस 110 के हिसाब से बनाना। यहाँ पे समझो कि ये एग्जेम्पशन लग गई पर शेड्यूल 3 वाली नहीं लगी, तो ये बनाना पड़ेगा, तो वो देखना पड़ेगा किस में छूट मिली है, सब में मिली है केवल एक में मिली है।
तो शेड्यूल 3 के हिसाब से कब नहीं बनाना कंपनी के हिसाब से, जब आप किसी की सब्सिडरी हो, जब आप किसी की सब्सिडरी हो, समझो ए बी सी डी, अब इसमें कौन सा पकड़ूं मैं, कोई सी भी एक सब्सिडी पकड़ लूं, सी पकड़ लेते चलो, सी, ये सब सब्सिडी, सब्सिडी ये इसके नीचे है, ये इसके नीचे, ये इसके नीचे, ये इसके नीचे। अब एक सी का एग्जांपल ले लो, सी कोई सब्सिडी है, या तो अपनी पार्शियली ओन है या फिर फुल्ली ओन्ड है, मतलब बी की एक या तो पार्शियली ओन है, फुल्ली ओन्ड सब्सिडी है सी, तो सी कुल मिला के अपनी सब्सिडी है। सी ने जितने भी शेयर होल्डर थे इसके, बी या पे बी के जितने भी, मतलब बी कंपनी बी इसका शेयर होल्डर था ना, या और भी कोई शेयर होल्डर्स थे, सबको इंटीमेट कर दिया कि मैं सीएफएस नहीं बनाऊंगी और किसी का ऑब्जेक्शन नहीं आया। सी ने इसके जितने भी शेयर होल्डर थे ना, ऊपर वाले जितने भी थे, बी के साथ और भी कोई होंगे, तो सबको इंटीमेट कर दिया कि भाई मैं सीएफएस नहीं बनाऊंगी, किसी का ऑब्जेक्शन नहीं आया। फर्स्ट कंडीशन, किसी का ऑब्जेक्शन नहीं आना चाहिए। प्लस उसकी कोई सी भी होल्डिंग, या तो उसकी इंटरमीडिएट होल्डिंग या फिर उसकी ऊपर वाली होल्डिंग या उसके भी ऊपर वाली होल्डिंग, कोई ना कोई सीएफएस बनाई रही है। अब इसके ऊपर वाली होल्डिंग क्या है, या तो बी सीएफएस बना रही है या फिर ए सीएफएस बना रही है, या तो बी सीएफएस बना रही है या फिर ए सीएफएस बना रही है। अगर बी सीएफएस बना रही है, ए सीएफएस बना रही है, तो सी को सीएफएस बनाने की जरूरत नहीं है, मतलब सी चाहे तो डी का कंसोलिडेशन ना करे अपने साथ, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि बी तो फाइनली करी है ना, तो बी करेगी तब सी और डी का एक साथ करेगी, या फिर ए करेगा तो ए बी सी डी का सबका एक साथ करेगा। तो यहाँ पे सी नहीं बनाए तो भी चलेगा अगर ये दोनों कंडीशन पूरी हो गई, या तो उसकी इंटरमीडिएट सब्सिडरी या फिर अल्टीमेट सब्सिडरी, कोई ना कोई सीएफएस बनाई रही है। फर्स्ट कंडीशन, तीनों कंडीशन पूरी होनी चाहिए। फर्स्ट कंडीशन मैंने इंटीमेट कर दिया, किसी ने भी ऑब्जेक्ट नहीं करा, प्लस प्लस मैंने इंटरमीडिएट सब्सिडी या फिर होल्डिंग होल्डिंग इंटरमीडिएट होल्डिंग या फिर अल्टीमेट होल्डिंग, या तो बी या फिर ए फाइनल सीएफएस बनाई रही है कोई ना कोई मिला के, प्लस प्लस सी लिस्टेड नहीं होना चाहिए और ना ही लिस्टिंग के प्रोसेस में होना चाहिए, लिस्टिंग के प्रोसेस में भी नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। तो अगर ये तीनों कंडीशन पूरी हो गई है, यही है होली ऑन सब्सिडी मैंने इंटीमेट कर दिया, राइटिंग में इंटीमेट कर दिया, किसी ने ऑब्जेक्ट नहीं करा, ना तो मैं लिस्टेड हूँ ना लिस्टिंग की प्रोसेस में अंदर हूँ, प्लस एक और कंडीशन क्या है, ultimate intermediate subsidy holding company CFS बना रही है। अगर सारी कंडीशन फुल हो गई, कंपनी एक्ट के हिसाब से आपको छूट है, आप चाहो तो मत बनाओ सीएफएस। पर इंडेस पर एएस 21 तो बोलेगा, इंडेस 21 बोलेगा कि ऊपर वाली चीज अगर हो रही है तो भी हमारे हिसाब से तो बनाओ ना, अगर हमारे से छूट चाहिए आपको कि हमारे से नहीं बनाओ, तो ये कंडीशन पूरी होनी चाहिए कि कंट्रोल टेम्परेरी पर्पस के लिए, कि मतलब मैंने भी केवल आ, ए, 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 मैंने केवल एक महीने के लिए खरीदा, 5 दिन के लिए खरीदा, 10 दिन के लिए खरीदा, मतलब टेम्परेरी खरीदा, मैंने इस पर कोई कंट्रोल लेने के लिए नहीं खरीदा कि मैं इसको मैनेज करूंगा, मैंने केवल लिया इसकी शेयर्स में ट्रेडिंग करूंगा, मैं इसकी शेयर्स में ट्रेडिंग करूंगा। कोई भी सब्सिडी एक्वायर करी, मतलब मैंने उसके 51% शेयर एक्वायर कर ली, पर मैं तो केवल ट्रेडिंग के लिए करे थे, 5-10 दिन के लिए करे बेच दूंगा, 1-2 महीने के लिए करे बेच दूंगा, तो कंट्रोल टेम्परेरी था, तो ठीक है आपको नहीं बनाने की जरूरत है। या फिर सब्सिडरी के ऊपर कोई ऐसा लॉन्ग टर्म रिस्ट्रिक्शन है जिससे उसकी एबिलिटी फंड को, मतलब पेरेंट को फंड ट्रांसफर करने की एबिलिटी डिस्ट्रॉय हो चुकी है उसकी, मतलब एक तरह से नहीं हो पा रहा है। सब्सिडरी पे कोई ऐसी रिस्ट्रिक्शन है कि वो पेरेंट को फंड ट्रांसफर नहीं कर पा रहा है, long term restriction significantly impair its ability to transfer fund to the parent, मतलब बच्चा तो है अपना, पर बच्चा नालायक, अपनी कोई बात ही नहीं सुन रहा, अपने को पैसा ही नहीं दे रहा है। तो अगर इन दोनों में से कोई भी कंडीशन अगर फुलफिल हो गई कोई भी, तो एएस 21 के हिसाब से आपको नहीं बनाना है। अब इंड एएस 110 के हिसाब से क्या है सर?
अब इसके लिए अलग छूट इसने दे रखी है कि अभी ऊपर अगर कंट्रोल टेम्परेरी है तो भी इन डेज के हिसाब से तो बनाना ही बनाना है, इन डेज के हिसाब से तो बनाना ही बनाना है। इन डेज के अंदर अब नहीं अलग से छूट दे रखी है कि उसको देखो यहाँ बोला हुआ है कि अगर कंट्रोल टेम्परेरी है तो भी इंड एस 110 के हिसाब से तो बनाना ही, हमको नहीं बनाना। ये आपने पढ़ा हुआ है भाई, एफ आर के अंदर ऑलरेडी पढ़ा हुआ है कि जो इन्वेस्टमेंट एंटिटी है ना, इन्वेस्टमेंट एंटिटी, उसको सीएफएस नहीं बनाना अगर वो अपने सारी सब्सिडी को एफवीटीपीएल पे मेजर कर रही है। किस पे भाई? एफवीटीपीएल पे, फेयर वैल्यू थ्रू P and L. अगर इन्वेस्टमेंट कंपनी है वो और इन्वेस्टमेंट कंपनी अपनी सारी सब्सिडी को एफवीटीपीएल पे मेजर कर रही है तो उसको सब नहीं बनाना है सीएफएस। अब इन्वेस्टमेंट कंपनी की डेफिनेशन क्या है सर? आपको ये आता है, ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। ये मतलब ये वाला आपने मेरे से अच्छा पढ़ा हुआ है ये सारी चीजें कि भाई इन्वेस्टमेंट कंपनी जो एक या फिर एक से ज्यादा इन्वेस्टर जिसके पास, प्लस केवल उससे दो ही तरह के रिटर्न मिले, दो से रिटर्न से ज्यादा कुछ भी और किसी तीसरे तरह का रिटर्न नहीं मिलना चाहिए, capital appreciation and investment income, या फिर दोनों भी मिल सकते हैं। मतलब ये इन दो के अलावा और कोई रिटर्न नहीं मिलना चाहिए, इन्वेस्टमेंट कंपनी और कोई रिटर्न नहीं देगी, कैपिटल एप्रिसिएशन और इन्वेस्टमेंट इनकम, प्लस वो फेयर वैल्यू के हिसाब से मेजर करे। फेयर वैल्यू में भी यहाँ पे F V T P L, F V T O C I नहीं है, ध्यान रखना है यहाँ पे। अगर ये कंडीशन पूरी हो रही है आप इन्वेस्टमेंट कंपनी तो आपको सीएफएस बनाने की जरूरत नहीं है। पर मैं तो इन्वेस्टमेंट कंपनी हूँ, समझो ए बी सी में बी यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कंपनी है, बी माना इन्वेस्टमेंट कंपनी है, पर ए थोड़ी ना, ए तो नॉर्मल कंपनी है, ए ने बी की होल्डिंग है, बी सी की होल्डिंग है, तो ना ए बी को तो एग्जेम्पशन है क्योंकि ये इन्वेस्टमेंट कंपनी है, पर समझो ए नॉर्मल कंपनी हुई, ए इन्वेस्टमेंट कंपनी नहीं है, तो ए को तो बनाना पड़ेगा बी और सी को कौन सो करके, बी को सीएफएस नहीं बनाना सी को मिला के, बी को सीएफएस नहीं बनाना सी को मिला के, पर ए को तो बनाना पड़ेगा ना क्योंकि वो इन्वेस्टमेंट नहीं है उसको। अगर वो भी इन्वेस्टमेंट हुई तो ठीक है, ए भी इन्वेस्टमेंट तो ठीक है, वरना इस ए को तो बनाना पड़ेगा बी सी को मिला के, ठीक है ना, ये ध्यान रखना। अब आपको कब कब सीएफएस नहीं लगाना, यहाँ पे कंपनी देख के एग्जेम्पशन बता देना आप। सीएफएस मैंडेटरी है क्या? हाँ भाई बता देना 129 के हिसाब से एक या एक ज़्यादा सब्सिडी हुई तो बताना पड़ेगा, बोर्ड से अप्रूव कराना पड़ेगा, एओसी 1 शेड्यूल 3 फलाना डिग्री एक्सेप्शन बताना पड़ेगा। इन्वेस्टमेंट कंपनी है जिसको केवल फेयर रिटर्न कैपिटल एप्रिसिएशन ही मिल रहा है फलाना डिग्रा, तो अब क्या उसको बनाना है क्या? अगर आपको यहाँ पे देखो, अगर वो इंडेस के हिसाब से काम कर रही है तो इंडेस 110 के हिसाब से तो इसका एक्सेप्शन है आपको, पर शेड्यूल 3 तो फॉलो करना ही पड़ेगा ना भाई, तो केवल आप शेड्यूल 3 फॉलो कर लो, उतने में हम मान जाएंगे आपने रिक्वायरमेंट पूरी कर ली। तो आपको यहाँ पे एग्जाम्पशन बताना है सीएफएस का कंपनी के हिसाब से क्या है, शेड्यूल 3 फॉलो करना पड़ेगा आपको, एंड एप्लीकेबल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड दोनों फॉलो करने पड़ते हैं आपको, ठीक है। पर इन्वेस्टमेंट एंटिटी को इंडेस 110 के हिसाब से नहीं बनाना है सीएफएस, तो वो सफिशिएंट है, तो वो सफिशिएंट है अगर वो केवल कंप्लाई कर ले प्रोविजन ऑफ शेड्यूल 3, केवल शेड्यूल 3 फॉलो कर लो उतना ही काफी है।
51% वोटिंग पावर है मेरे पास, मैंने पर बता रखा है कि ये शेयर मैंने स्टॉक इन ट्रेड के लिए ले रखा है, ट्रेडिंग करने के लिए ले रखा है, मतलब कंट्रोल टेम्परेरी है, तो मैं सब्सिक्वेंटली डिस्पोज कर दूंगा उसको। क्या मैं एक्सक्लूड कर सकता हूं उसको? तो मुझे देखना पड़ेगा कि कोई भी मैनेजमेंट अगर एक्सक्लूड कर रही है किसी सब्सिडी को, तो मुझे देखना पड़ेगा क्यों एक्सक्लूड कर रही है, क्या क्राइटेरिया पूरा हो रहा है नहीं हो रहा है। तो अगर इंडेस के हिसाब से एक्सक्लूड कर रही है तो चलेगा, पर क्या सॉरी एस के हिसाब से अगर एक्सक्लूड कर रही है तो उस पर एस लगता है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड तो चलेगा, पर अगर इंडेस लगता हो तो, तो इंडेस में कंट्रोल टेम्परेरी वाली कोई सिचुएशन ही नहीं आपको बनाना पड़ेगा। तो एस या इंडेस मुझे वो देखना पड़ेगा। तो इंडेस 110 के हिसाब से तो नहीं है भाई ऐसी कोई भी टेम्परेरी कंट्रोल नहीं है, केवल एस के हिसाब से ही है। और बाकी अगर इंडेस के अगर कोई भी इसके एस इंडेस नहीं लगते हैं तो केवल शेड्यूल 3 फॉलो कर लो, वही काफी है। ओनरशिप केवल 10% है, पर फिर भी मैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जितने भी है ना उन सबको हिला सकता हूं, उन सबका कंपोजिशन वगैरह मेरे हाथ में। मेरे पास ओनरशिप केवल 10% ऑफ शेयर्स ही ले रखे, पर मेरे पास ना इतनी पावर है, पता नहीं कहां से आई है कि मैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को सबको हिला सकता हूं, उनके डिसीजन को हिला सकता हूं। तो भाई यहाँ पे डी फैक्टो कंट्रोल है, जो तुमने एफआर में पढ़ा हुआ है, क्या बोलते हैं इसको, de facto, F A C T होता है क्या? हाँ, डिफेक्टो कंट्रोल होता है, इसको बोलते हैं डिफेक्टो कंट्रोल। कि चाहे मेरे पास ओनरशिप पूरी की पूरी नहीं है, मतलब कंपनी की शेयर्स मैंने होल्डिंग नहीं करी, पर फिर भी डिसीजन मेकिंग में पावर लेता हूँ। हो सकता है मैंने कंपनी को कोई पेटेंट टेक्नोलॉजी ऐसी प्रोवाइड करी हुई है कि पूरा का पूरा ओनरशिप का कंट्रोल, मतलब डिसीजन मेकिंग का कंट्रोल मेरे पास हो, तो भी आपको फिर बनाना पड़ता है सीएफएस। अगर आपको याद हो फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के अंदर आपने पढ़ा हुआ होगा ऑलरेडी है। 10% वोटिंग पावर है आपके पास, तो भाई जानो उसके बाद भी, तो पहले पता करो, तो उससे पता करो कि उसके बाद भी असेस करो कि यार वो कैसे कंट्रोल कर पा रहा है, कैसे कंट्रोल कर पा रहा है। बहुत सारे मीन हो सकते हैं कंट्रोल के लिए, बोर्ड मीटिंग के मिनट्स पढ़ो, शेयर होल्डर के एग्रीमेंट पढ़ो कि क्या उसने कंपनी को कोई टेक्नोलॉजी नो how वगैरह प्रोवाइड कर रखा है क्या, उस वजह से वो उसको कंट्रोल कर रहा हो। ठीक है, ये अब देखना पड़ेगा, मतलब कि आप कंट्रोल कैसे कर रहे हो। सारे पॉइंट रिलेटेड हो गए कि कंपोजिशन का मैं कंट्रोल कर रहा हूं, तो असेस करो कि मैं कैसे कंट्रोल कर रहा हूं 10% होने के बाद भी। तो बोर्ड ऑफ मिनट्स पढ़ो, शेयर होल्डर वगैरह पढ़ो। उसके बाद उसके बाद ना बस भाई आपको ये देख लेना है कि इंडेस 110 के हिसाब से जो भी एडजस्टमेंट करने होते हैं आपको, F S C F S में आते हुए एडजस्टमेंट करते हैं ना अपन, 110 103 आपने पढ़ा होगा, गुडविल निकालेंगे, कैपिटल जो निकालेंगे, फलां डिग्री एडजस्टमेंट करेंगे, तो वो एडजस्टमेंट पेरेंट्स से ऑथोराइज होने चाहिए, एडजस्टमेंट पेरेंट्स से ऑथोराइज होने चाहिए, और आपको उस हिसाब से अपने ऑडिट के प्रोसेस लगाने, उस हिसाब से ऑडिट के प्रोसेस लगाने। प्लस आपको इंडेस ठीक है ऐसे स्टैंडर्ड ऑडिटिंग 550 भी फॉलो करना है, क्योंकि अपनी सब्सिडरी व जेवी वगैरह अपनी रिलेटेड पार्टी है, तो इंडेस ठीक है स्टैंडर्ड ऑडिटिंग 550 भी फॉलो करना है, as well as as well as ये एस ए 550 का पॉइंट हो गया, प्लस एक पॉइंट है शेड्यूल 3 का, एक पॉइंट किसका है, शेड्यूल 3 का। शेड्यूल 3 के अंदर भी ना कुछ शेड्यूल 3 और इंडेस 110 दोनों के अंदर डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट है, जब भी आपकी रिलेटेड पार्टी के साथ कोई ट्रांजैक्शन हो आपको कुछ डिस्क्लोजर देने होते हैं, तो वो वाली चीज है। आइडेंटिफाई रिलेटेड पार्टी और ट्रांजैक्शन की वो अप्रोप्रिएटली अकाउंट फॉर भी हो गए हो, डिस्क्लोज भी कर दिया इंडेस शेड्यूल 3 के हिसाब से अपन यहाँ पे। ठीक है, पहले कंट्रोल क्यू है कैसा है, उसके बाद एक 550 फॉलो करना है, शेड्यूल 3 फॉलो करना है, और बाकी पेरेंट से अपना एडजस्टमेंट जो भी करे वो अप्रूव होने चाहिए।
पेरेंट की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है सर सीएफएस के लिए? भाई पेरेंट टू, मैं पेरेंट हूं तो पेरेंट की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है? पेरेंट मतलब मैं यहाँ पे रिलायंस लिमिटेड ग्रुप का पेरेंट हूं, अब इसके नीचे मेरे पास बहुत सारी सब्सिडरी है ए बी सी, तो रिलायंस लिमिटेड मतलब रिलायंस एज ग्रुप की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है? भाई मेरे को ना, मेरे पे मेरे को मेरे को तो सीएफएस बनाना, सीएफएस क्यों बनाना, मेरे को तो बनाना है, तो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी पहले मैं मेरे बच्चे आइडेंटिफाई करूं, मतलब मेरी सब्सिडरीज कितनी है, पहले मुझे अपने बच्चे आइडेंटिफाई करेंगे कि मेरी कौन कौन सब्सिडरी है, मेरे को पहले बच्चे आइडेंटिफाई करने पड़ेंगे। फिर बच्चे आइडेंटिफाई हो गए, अच्छा हाँ ये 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 मेरे बच्चे हैं, अब इनसे इन्फॉर्मेशन उठाओ, इनसे इन्फॉर्मेशन उठा लो। पहले बच्चे आइडेंटिफाई कर लिए मैंने, उनसे फिर मैं इन्फॉर्मेशन उठा लूंगा, बच्चे आइडेंटिफाई करके उनकी इन्फॉर्मेशन उठा लूँ। अब उनकी रिलेटेड पार्टी की इन्फॉर्मेशन भी उठा लूंगा, उनकी रिलेटेड पार्टी मतलब गर्लफ्रेंड वगैरह की इन्फॉर्मेशन भी उनसे उठा लूंगा। मैंने बच्चे आइडेंटिफाई कर लिए, बच्चों की आ, मैंने मेरे कितने बच्चे को आइडेंटिफाई कर लिए, उनसे इन्फॉर्मेशन मंगा ली, उनसे इन्फॉर्मेशन मंगा ली, जैसे तुम्हारी रिलेटेड पार्टी कौन कौन सी है, तुमको सेगमेंट रिपोर्टिंग कहाँ कहाँ पे लगती है, तुम्हारी रिलेटेड पार्टी कौन कौन सी है और तुमको सेगमेंट रिपोर्टिंग कहाँ कहाँ लगती है, मैंने इन्फॉर्मेशन उठा ली, मैंने उनसे इन्फॉर्मेशन उठा ली। ये वाले पॉइंट अभी मैं तुमको बताया चार पॉइंट। सबसे पहले मैं कंपोनेंट आइडेंटिफाई करूंगा कि मेरे असली में बच्चे कौन कौन से सीएफएस किन किन के लिए मुझे बनाना है, फिर उनसे मैं इन्फॉर्मेशन ले लूंगा, उनसे मैं इन्फॉर्मेशन कंप्लीट फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन ले लूंगा। फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन किस किस के रिलेटेड, कि कौन कौन मेरी गर्लफ्रेंड वगैरह है, उन बच्चों को बोलूंगा कौन कौन तुम्हारी गर्लफ्रेंड वगैरह है, उनसे रिलेटेड पार्टी के बारे में पूछ लूंगा और उनसे सेगमेंटल रिपोर्टिंग कहाँ कहाँ पे लगती है आपको। तो आइडेंटिफाई करूंगा कि उनकी रिलेटेड पार्टी और रिलेटेड पार्टी ट्रांजेक्शन कौन कौन से जो रिपोर्टिंग करने पड़ेंगे सीएफएस के अंदर, प्लस कोई भी रिपोर्टेबल, अब मुझे ऐसे पेरेंट को मुझे आइडेंटिफाई करना पड़ेगा, मुझे पेरेंट को कि इन ए बी सी में से कोई सा रिपोर्टेबल सेगमेंट है क्या, कोई सा भी रिपोर्टेबल सेगमेंट है क्या, तो सेगमेंट रिपोर्टिंग मुझे आइडेंटिफाई करनी पड़ेगी, ठीक है। तो मैंने फिर बच्चा बच्चा आइडेंटिफाई कर लिया कौन कौन से, उनसे मैंने इन्फॉर्मेशन उठा ली, इन्फॉर्मेशन किससे रिलेटेड पार्ट रिलेटेड, उनकी गर्लफ्रेंड रिलेटेड और रिपोर्टेबल सेगमेंट कौन कौन से उनके रिलेटेड। अब ये तीन पॉइंट एक बार याद कर लो, ये नीचे भी बाद में काम आएंगे और बहुत बेसिक है। जब भी तुम सीएफएस बनाते हो तुम्हारी बहुत सारी सब्सिडी होती है, कोई फॉरेन में कोई कहाँ पे क्या, तो सीएफएस बनाते हो कुछ कंसोलिडेशन एडजस्टमेंट करने होते हैं, बेसिक चीजें ना। सीएफएस आप कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना रहे हो तो कुछ बेसिक से एडजस्टमेंट करने होते हैं आपको, कंसोलिडेशन के कुछ एडजस्टमेंट करने होते हैं। प्लस कोई फॉरेन का है, कोई आईएफआरएस लग रही है, यूएस गैप लग रही है, आपको उसको इन डेज के हिसाब से कन्वर्ट करना पड़ता है, तो गैप कन्वर्जन भी होता है। प्लस उनकी अकाउंटिंग पॉलिसी अलग है, अपनी अकाउंटिंग पॉलिसी अलग है, तो अकाउंटिंग पॉलिसी भी हार्मोनाइज करनी पड़ती है। तो कुछ बेसिक चीज होते हैं, consolidation adjustment, GAAP conversion, harmonising group accounting, harmonising accounting policy, consolidation adjustment, harmonizing accounting policy, GAAP conversion, consolidation adjustment, GAAP conversion, harmonizing accounting policy, consolidation adjustment, harmonizing accounting policy, GAAP conversion, basic points है कुछ, ठीक है ना। तो ये तीन एक बार याद करना, नीचे भी काम आएंगे। बाकी ये अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी पेरेंट की क्या थी। अब रिस्पॉन्सिबिलिटी पेरेंट ऑडिटर की क्या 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 थी, अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी पड़ी पेरेंट की। अब एज एन सीएफएस ऑडिटर मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होगी? मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी कुछ नहीं, मैं चाहता हूं कि सीएफएस के हिसाब से जो, सॉरी इंड एएस के हिसाब से जो भी एफआरएफ बोलता है, financial reporting framework, financial reporting framework क्या होता है, या तो इंड एएस या फिर एएस, इसको तो बोलते हैं एफआरएफ। एफआरएफ किसको बोलते हैं, इंड एएस या फिर एएस या फिर आईएफआरएस, जो भी लग रहा है। तो जो भी कंपनी पे एफआरएफ लगता है फाइनेंशियल रिपोर्टिंग इंड, तो इंड एएस मान लो, जो भी इंड एएस लगता है ना एफआरएफ, उसके हिसाब से बस सीएफएस बन जाए। अगर उसके हिसाब से सीएफएस बन गया ना, सुनो ध्यान से सुनो, ध्यान सुनो, मेरी मेरी बस रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि भाई इंड एएस जो भी बोलता है उस हिसाब से, इंड एएस जो भी बोलता है उस हिसाब से अगर सीएफएस बन गया तो मतलब वो ट्रू एंड फेयर कहलाएगा, मतलब सीएफएस क्या कहलाएगा, ट्रू एंड फेयर। तो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी हो जाएगी, तो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी हो जाएगी।
तो सबसे पहले मुझे क्या देखना पड़ेगा कि एफआरएफ क्या बोलता है, इंड एएस क्या बोलता है कि सीएफएस कैसा बनना चाहिए। पहले इंड एएस को पढ़ूंगा, पहले मैं इंड एएस को पढ़ूंगा कि इंड एएस कैसा बोलता है कि सीएफएस कैसा बनना चाहिए। अगर पहले मैं इंड एएस पढ़ूंगा, इंड एएस के हिसाब से जैसा सीएफएस बनना चाहिए था वैसा बना क्या, जैसा सीएफएस बनना चाहिए था वैसा बना क्या, अगर हाँ उसके हिसाब से ही बना तो ट्रू एंड फेयर है, तो ट्रू एंड फेयर है, मतलब मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी हो गई। तो वैलिडेट करूंगा कि रिक्वायरमेंट क्या है सीएफएस की एज पर एफआरएफ, मतलब इंड एएस के हिसाब से सीएफएस की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है। यहाँ यहाँ भाई इंड एएस ऐसा बोलता है कि ऐसा सीएफएस बनना चाहिए, इनको बनाना चाहिए, तो अब मैं दूंगा हाँ भाई इंड एएस के हिसाब से बनाया क्या। पहले तो मैंने पढ़ा कि इंड एएस क्या बोलता है, फिर इंड एएस के हिसाब से बनाया क्या, सेटिस्फाई करूंगा कि जो सीएफएस बनाया वो एज पर एफआरएफ बोलता है, इंड एएस क्या बोलता है और हाँ भाई इंड एएस के हिसाब से ही बना है, एफआरएफ के हिसाब से ही बना है। तो मतलब एफआरएफ के हिसाब से बना रहा हूँ ट्रू एंड फेयर है, एफआरएफ के हिसाब से बना रहा हूँ वो ट्रू एंड फेयर है। हाँ भाई मतलब मैं एक्सप्रेस करूंगा, मतलब मैं मेरी ओपिनियन एक्सप्रेस करूंगा कि हाँ भाई वो ट्रू एंड फेयर है या नहीं है। तो एफआरएफ के हिसाब से बनाया मतलब वो ट्रू एंड फेयर है, मतलब मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी हो गई, हाश, मतलब मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी हो गई, हाश, उसको अपनी जान में जान है। रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कंपनीज एक्ट के अंदर, जो अपन ने पढ़ी हुई है कि कंपनीज एक्ट की सेक्शन 143 सबसेक्शन 1, सेक्शन 143 सबसेक्शन 3, ये डील करते हैं कंपनीज एक्ट में पढ़ा हुआ है, डील करते हैं रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ऑडिटर। किससे डील करते हैं? रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ऑडिटर। तो अपन को जो मैटर अपन ने 143 सबसेक्शन 1 के अंदर इंक्वायर करते हैं कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ऑडिटर वाले, वो यहाँ पे भी करने पड़ेंगे। कुछ मैटर की अपन को रिपोर्टिंग करनी पड़ती है 143 सबसेक्शन 3 के अंदर ही, वो यहाँ पे भी करने पड़ेंगे। ये दोनों होते हैं रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ऑडिटर, ये सेक्शन ही होते हैं रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ऑडिटर रिलेटेड, ठीक है ना सर। तो अपन को वो भी करना पड़ेगा। तो यहाँ पे ये पॉइंट हो गया। अब ये बेसिक है कि ऑडिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो स्टैंडर्ड ऑडिटिंग गाइडेंस नोट वगैरह फॉलो करे और सीएफएस की ऑडिट करते हो, तो बेसिक है सीएफएस को ऑडिट करनी है तो ऐसे गाइडेंस नोट फॉलो करनी है, तो ठीक है भाई। बेसिक है कि तुम तुम्हारा सबसे पहले स्टैंडर्ड ऑडिटिंग वगैरह के हिसाब से प्लानिंग कर लो वर्क की, तुम क्या कर लो प्लानिंग कर लो वर्क की कि तुमको इफेक्टिव और इफिशिएंटली ऑडिट करनी है। उसके बाद अंडरस्टैंडिंग ले लो अकाउंटिंग और इंटरनल कंट्रोल सिस्टम की, अंडरस्टैंडिंग ले लो अकाउंटिंग और इंटरनल कंट्रोल इंटरनल कंट्रोल सिस्टम की आप अंडरस्टैंडिंग लो। पहले प्लानिंग कर ली मैंने, फिर उसके से अंडरस्टैंडिंग लेने की, अंडरस्टैंडिंग करूँगा आपको हमेशा प्रोफेशनल जजमेंट भी लगाना है इनकी ऑडिट करते हो कि ऑडिट रिस्क क्या होगी, मेरे को कौन सा ऑडिट प्रोसेस लगाना है, इन सबकी मैं प्रोफेशनल जजमेंट भी लगा सकता हूँ। बेसिक है कि आपको सीएफएस की ऑडिट करने के लिए नया चैप्टर अलग से क्यों बनाया, मतलब क्यों इस पे कुछ स्पेशल ध्यान देना है आपको सीएफएस की ऑडिट करते हो, नॉर्मल ऑडिट जैसा क्यों नहीं है, क्योंकि इसमें कुछ चीजें एक्स्ट्रा होती है। क्योंकि ना अपन यहाँ पे क्या कर रहे हैं, अपन सीएफएस की ऑडिट कर रहे हैं, मतलब अपन रिलायंस लिमिटेड ग्रुप की ऑडिट कर रहे हैं, ग्रुप की, पर असली में जो अब इसके अंदर कंपोनेंट आ रहे हैं A B C, A B C के ऑडिटर तो अलग अलग थे ना, ए की ऑडिट किसी और ने करी, बी की ऑडिट और किसी ने करी, सी की ऑडिट और किसी ने करी, तो सीएफएस ऑडिटर ए बी सी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट वापस चेक नहीं करता, वो तो ए बी सी के बस जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो और जो ऑडिट रिपोर्ट इनके जो ऑडिटर थे ना अलग अलग, इनके ऑडिटर इनके ऑडिटर ने जो भेजी उस पर हाँ कर लेता है कि हाँ भाई सही। तो मेरा यहाँ पे जो अगर पप्पू भैया यहाँ पे सीएफएस की ऑडिट कर रहे हैं तो पप्पू भैया बस इतना देखेंगे कि जो सीएफएस बना है वो सीएफएस सही से बना है, बाकी इनके फाइनेंशियल स्टेटमेंट की ऑडिट नहीं करेंगे वापस।
सीएफएस बनाया वो सही से बनाया, तो मतलब अपन किसी दूसरे के वर्क पे रिलाई कर रहे हैं, ए बी सी दूसरे हो गए ना, उनको बोलेंगे कंपोनेंट ऑडिटर या फिर अदर ऑडिटर। तो अदर ऑडिटर अनदर ऑडिटर की अपन कुछ उन पे भरोसा करते हैं। प्लस सीएफएस के अंदर कुछ ऐसी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन भी अपन इंक्लूड करते हैं जो एसएफएस में नहीं होती, स्टैंड अलोन के अंदर नहीं होती। मटेरियलिटी कंसिडरेशन, तो मटेरियलिटी कंसिडरेशन बोलता है एक तो कि एस ए छह सौ फॉलो करना आप using the work of another auditor. S A छह सौ ही तो होता है कि आप जब भी किसी दूसरे ऑडिटर का वर्क फॉलो कर रहे होते हैं, यहाँ पे कंपोनेंट ऑडिटर्स का अपन वर्क फॉलो कर रहे हैं ना, कि आप कंपोनेंट ऑडिटर से डाटा मंगा रहे हैं, अपन उठा रहे हैं, कंपोनेंट ऑडिटर के डाटा से रिलाई कर रहे हैं, उसके बाद सीएफएस बना रहे हैं, तो अपन मान रहे हैं कंपोनेंट ऑडिटर का डाटा बिल्कुल सही है, तो अपन जब भी दूसरे ऑडिटर से डाटा लेते हैं तो अपन को रिलाई करना होता है उसके ऊपर, अदर ऑडिटर पे। टू डिटरमाइन मटेरियलिटी, अब अपन को क्या है, मटेरियलिटी को डिसाइड करनी पड़ती है कि group as a whole, materiality normal ना जो अपन ऐसे 320 के अंदर पड़ा हुआ है, कुछ भी करते हैं तो 500 रुपए का काम है, अगर 10 करोड़ की कंपनी है, 500 रुपए का, अगर 500 रुपए की कोई सब्सिडी है तो वो मटेरियल लेके अपने लिए, तो उसको बहुत कम ध्यान देके छोड़ देंगे। तो वही मुझे मटेरियलिटी देखनी है कौन सी सब्सिडरी मटेरियल है, कौन सी सब्सिडरी मटेरियल नहीं है। तो ग्रुप एज ए होल की मटेरियल देखूंगा, Reliance limited group as a whole पूरी सारी सब्सिडी मिला के, तो ग्रुप एज ए होल की क्या मटेरियलिटी है, ग्रुप एज ए होल की मटेरियलिटी देख ली, फिर देखूंगा कि पर्टिकुलर छोटी छोटी सब्सिडरी की क्या मटेरियलिटी है। ग्रुप एज होल की मटेरियलिटी देखी, पर्टिकुलर छोटी छोटी सब्सिडी की मटेरियल देखी, अब उन दोनों को कंपेयर करूंगा, ग्रुप एज होल की तो इतनी मटेरियलिटी थी, सब्सिडरीज की इतनी इतनी मटेरियलिटी है, तो कौन सी सब्सिडरी मटेरियल है, तो उससे पता पड़ेगा कौन सी सब्सिडरी कौन सा कंपोनेंट मटेरियल है मेरे लिए। उससे क्या पता पड़ेगा कंपेयर करने के बाद कि कौन सा मटेरियल मेरे लिए, कौन सी सब्सिडी मेरे लिए मटेरियल। जो भी मटेरियल होगी ना, उनके जो ऑडिटर होंगे ना मटेरियल सब्सिडी के, मतलब स्टैंड अलोन फाइनेंशियल स्टेटमेंट के जो भी ऑडिटर होंगे उन सब्सिडी के ऑडिटर, उनसे मैं कुछ कंफर्मेशन मंगा लूंगा कि हाँ भाई तू इंडिपेंडेंट है, तूने कोड ऑफ एथिक्स की रिक्वायरमेंट पूरी करी है, फलाना ग्राउंड से मंगवा लूंगा। Compute the materiality of a group as whole, group as whole की मटेरियलिटी मैंने कैलकुलेट करी, उसके बाद मैंने कंप्यूट करी मटेरियलिटी ऑफ ईच कंपोनेंट। पहले ग्रुप एज होल की मटेरियलिटी कैलकुलेट करी, फिर एक ग्रुप एज होल की मटेरियलिटी कैलकुलेट हो गई, फिर एक छोटी छोटी सब्सिडी की मैंने मटेरियलिटी कैलकुलेट करी, ठीक है ना। तो दोनों को कंपेयर करके पता पड़ा कि उन दोनों को कंपेयर करके पता पड़ा कि ग्रुप लेवल पे कौन सा कंपोनेंट फाइनेंशियल स्टेटमेंट मटेरियल है, ग्रुप एज ए होल पे कौन सा सीएफएस मतलब कंपोनेंट फाइनेंशियल स्टेटमेंट मतलब स्टैंडअलोन फाइनेंशियल स्टेटमेंट कौन सा मटेरियल है। ग्रुप एज ए होल की मटेरियल देखी, फिर छोटी छोटी सब्सिडी की मटेरियल देखी, उससे पता पड़ा कि कौन सी सब्सिडरी मटेरियल है ग्रुप के लिए, कौन सी सब्सिडरी मटेरियल है ग्रुप के लिए, वो पता पड़ा। उसके बाद उन ऑडिटर से उन ऑडिटर से मैं कंफर्मेशन मंगा लूंगा कि हाँ भाई वो कंपोनेंट ऑडिटर ने इंडिपेंडेंस फॉलो करी, कोड ऑफ एथिक्स फॉलो करा, फलाना ने फॉलो करा है। और जब भी किसी भी ऑब्जर्वेशन को देखो आप, ऑब्जर्वेशन मतलब कि कंपोनेंट जो स्टैंड अलोन फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, कंपोनेंट फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, छोटे छोटे वाले जो नीचे वाले ए बी सी, अब तो उन जो छोटे छोटे स्टैंड अलोन फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कोई भी आपको क्वालिफिकेशन मिल रहा है, ऑडिटर का रिमार्क मिल रहा है, या आपको कोई छोटी मोटी गलती भी मिल गई, तो उसमें आप मटेरियलिटी ध्यान रखना कि यार बिल्कुल छोटी सी गलती इग्नोर करना हो तो कर देना, तो मटेरियलिटी आपको हमेशा ध्यान में रखनी है उनका जब भी क्वालिफिकेशन ऑब्जर्वेशन देखो तो। तो जब भी आप ऑब्जर्वेशन क्वालिफिकेशन देखो कंपोनेंट ऑडिटर की भी, तो आपको हमेशा मटेरियलिटी ध्यान में रखनी है, ठीक है ना सर। कंप्लीटनेस ऑफ कंपोनेंट, अब भाई ऑडिटिंग कंसीडरेशन में मुझे कंप्लीटनेस ऑफ कंपोनेंट देखनी है।
कि ये मटी सॉरी कि ये कंपोनेंट मटेरियल है या नहीं है फलाना डिग्रा, मुझे वो देखना पड़ेगा। तो मुझे हमेशा जब भी देखना हो कि कंपोनेंट मटेरियल मतलब सॉरी कंपोनेंट कंप्लीट है या नहीं, मुझे ये देखना पड़ेगा। हमेशा ऑडिटर को देखना पड़ेगा कि इसने तो क्या करा, जो रिलायंस लिमिटेड था ना, इसने ए बी सी तीनों को कॉन्सो करके बना लिया। अब मुझे क्या पता ए बी सी हो सकता है डी ई एफ और भी उसके बच्चे घूम रहे हो, मतलब बाजार के अंदर इसने और भी बच्चे पैदा करके छोड़ रखे हो, मतलब ऐसा कुछ हो सकता है कि इसके और भी सब्सिडीज हो। तो कंपोनेंट ऑडिटर को, पेरेंट ऑडिटर को कैसा पता पड़ेगा कि ये सारी सब्सिडीज इसने उठा लिए? तो सबसे पहले तो मैं जाके उसी से पूछूंगा, भाई तूने तेरे बच्चे आइडेंटिफाई कैसे करे, तूने तेरे बच्चे आइडेंटिफाई कैसे करे, तेरा क्या प्रोसेसर है, तूने कोई नए बच्चे तो पैदा नहीं करे, उसके लिए तेरा क्या प्रोसेस था कि तूने आइडेंटिफाई कर लिया, कोई नए बच्चे हुए हो तो भी तो कैसे पता करेगा। मतलब तेरा नॉर्मल प्रोसेस तो ये था कि सब्सिडरी जो जो भी उसको आइडेंटिफाई कर लेगा। उसके बाद तेरे कोई न्यू आइडेंटिफिकेशन प्रोसेस भी था क्या कि मतलब कि कोई भी न्यू बच्चे या न्यू सब्सिडरी हो उनको कैसे आइडेंटिफाई करता हो। तो पहले मैं उससे जाके पूछूंगा, उसी से जाके पूछा मैंने कि तू तेरा बता कि तूने कैसे आइडेंटिफाई करेगी, तूने ए बी सी आइडेंटिफाई करे तो कैसे करेगी, इनके अलावा और कोई भी नहीं है, उसी से पूछा। फिर ठीक है, एक तो उससे पूछ लिया। उसके बाद मैंने मेरे को याद आ गया यार मैंने ना बचपन में CA Final के अंदर ना इंडेक्स के अंदर भी कुछ प्रोसेस पढ़े थे कि कौन कौन सी सब्सिडी एसोसिएट भी कहलाएंगे। तो कौन कहलाएंगे, मैं इन्वेस्टमेंट देखूंगा, किसी में ज्यादा इन्वेस्टमेंट है तो सब्सिडी कहलाऊंगा। मैं, मैं देखूंगा कि इस कंपनी ने कहाँ कहाँ पे इन्वेस्टमेंट करके, अगर इन्वेस्टमेंट ज्यादा है तो वो सब्सिडी एसोसिएट वगैरह कहलाएगी। इन्वेस्टमेंट देखूंगा, joint venture, joint associate, joint arrangement, other arrangement, किसी के साथ कॉन्ट्रैक्ट वगैरह, ये सब जो मैंने एफआर के अंदर पढ़ा था वो सब देखूंगा कि ये वरना सब्सिडी कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे, सब्सिडी। ये दो पॉइंट ही हो गए, तीन पॉइंट ही हो गए। और बाकी ना बाकी ना मैंने मेरे पिछले साल ऑडिट करी थी, पिछले साल के वर्किंग पेपर देखूंगा कि पिछले साल तो ए बी सी डी चार बच्चे थे इसके, इस बार वो केवल ए बी सी ही क्यों कर रहा है, तो पिछली बार के वर्किंग पेपर भी देख लूंगा। और कुछ स्टैट्यूटरी रिकॉर्ड होंगे कंपनी ने जो मेंटेन कर दी होगी स्टैट्यूटरी रिकॉर्ड लोग रिक्वायरमेंट के लिए, वो भी पढ़ लूंगा। सबसे पहले पेरेंट से आके खुद से पूछा कि पेरेंट तेरा क्या प्रोसेस है आइडेंटिफाई करने का। फिर उसे पूछूंगा कोई भी न्यू कंपोनेंट कैसे आइडेंटिफाई करती है और देखो कोई न्यू कंपोनेंट आइडेंटिफाई करा है क्या तूने, ठीक है, पेरेंट से आके पूछा। तो देखो मैंने बचपन के अंदर ना एफ आर पढ़ी थी, उसमें कुछ प्रोसेस था, सब्सिडी किसको कहते हैं, JV joint venture, joint associate, joint arrangement, other arrangement किसको कहते हैं, वो भी पढ़ूंगा। कि इन्वेस्टमेंट देखूंगा कि पेरेंट के कहाँ कहाँ पे इन्वेस्टमेंट करके उस हिसाब से वो सब्सिडी वगैरह देखूंगा। जॉइंट वेंचर, जॉइंट अरेंजमेंट ये भी देखूंगा। कोई अदर अरेंजमेंट हो तो वो भी पता कर लूंगा, अदर अरेंजमेंट कोई कंपनी ने कर रखे हो, या फिर शेयर होल्डिंग में कोई चेंज हुआ, पहले 10% शेयर होल्डिंग थी, अब अब बावन परसेंट शेयर होल्डिंग हो गई है, तो मतलब वो अपनी अब सब्सिडी बन गई है, तो अब वो भी मुझे देखना पड़ेगा। नॉर्मल एफआर के अंदर जो प्रोसेस होता है कि किसको subsidiary, joint venture, joint associate कहते हैं, तो ये पॉइंट उसके रिलेटेड हो गए। ऐसे बांट बांट के मैं कर रहा हूँ ना, तुम भी यहाँ पर टिक लगा लेना, ऐसे याद ऐसे ही करने इसको अपन को। फिर मैं देखूंगा कि आप पिछली बार मैंने ऑडिट करी थी वर्किंग पेपर के अंदर चार थे, ये क्या बोलते हैं, चार चार बच्चे थे, डीबी था, पर इस बार तो केवल तीन ही है वर्किंग पेपर में। बाकी अपन एक स्टैट्यूटरी रिकॉर्ड बाय पेरेंट भी देख लेंगे। कोई भी कंपोनेंट अगर एक्सक्लूड करा कि हाँ भाई वो बोलेगा डी को मैंने एक्सक्लूड करा क्योंकि उस पर एक बार क्राइटेरिया पूरा हो गया, उस पर क्राइटेरिया पूरा हो गया एक्सक्लूजन का, तो मुझे देखना पड़ेगा, मतलब अपने पड़े मतलब एग्जेम्पशन वाला कि एग्जेम्पशन कब कब है, आपको सीएफएस नहीं बनाना, इसको सीएफएस में इंक्लूड नहीं करना है आपको। तो अगर वो क्राइटेरिया पूरा होता है मुझे देखना पड़ेगा कि क्या वो सेटिस्फाई करना पड़ेगा खुद को कि वो जो क्राइटेरिया है एक्सक्लूजन का वो फुलफिल हुआ है नहीं हुआ है।
प्लान कैसे करूंगा ऑडिट ऑफ सीएफएस, बेसिक इतना पता नहीं, इंपॉर्टेंट तो कुछ नहीं, भगवान जाना आ भी जाए कभी ऐसे कुछ भी पूछ सकती है, पर आप प्लान कैसे करना है अपन को ऑडिट ऑफ सीएफएस का प्लान क्या करना है, बहुत बेसिक है, बहुत बेसिक है। मैं जिस भी पीसी या फिर आईटी सिस्टम पे अकाउंटिंग होती है ना, मैं ऑडिटर हूँ तो जिस भी पीसी या फिर आईटी सिस्टम, जो भी उनका आईटी सिस्टम अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर वगैरह जिस पे अकाउंटिंग होती है, कोई भी पीसी आईटी सिस्टम वगैरह जिस पे अकाउंटिंग होती है, उस पर ऑडिटर अपने ऑडिट प्रोसेस लगाएगा। जो भी सिस्टम है ना उनका पीसी आईटी सिस्टम जिस पे अकाउंटिंग करते हैं वो लोग, जिस पे अकाउंटिंग करते हैं वो सिस्टम है, उस पे ऑडिटर अपने ऑडिट प्रोसेस लगाएगा, उस पर ऑडिटर अपने ऑडिट प्रोसेस लगाएगा। जो भी आईटी सिस्टम है ना जिस पे अकाउंटिंग होती है उस पे ऑडिटर अपने ऑडिट प्रोसेस लगाएगा, ऑडिटर अपने ऑडिट प्रोसेस लगाएगा। वन टू थ्री फोर ऐसा वाला पॉइंट है इसके, ठीक है। तो उस पर ऑडिटर अपने ऑडिट प्रोसेस लगाएगा। तो आईटी सिस्टम मतलब मैं पहले मेरे को अंडरस्टैंड सम पूरे के पूरे कंपनी को, ग्रुप का as a company, group structure including IT system, IT policy, मुझे पहले सब कुछ समझना पड़ेगा, उसके बाद ही तो मैं प्लानिंग बनाऊंगा, कुछ काम करना, पहले उसको मैं समझूंगा, अंडरस्टैंड करूंगा ग्रुप स्ट्रक्चर आईटी वगैरह, अंडरस्टैंड करूंगा अकाउंटिंग पॉलिसीज क्या क्या है पेरेंट और कंपोनेंट की, फिर मैं देखूंगा, डिटरमाइन करूंगा कि NT of accounting process based on each assessment of risk of material statement, कि मुझे कौन कौन से ऑडिट प्रोसेस लगाने, वो मैं डिसाइड करूंगा कि मैंने कितना रिस्क ऑफ मटेरियल स्टेटमेंट किस किस एरिया में आइडेंटिफाई करा है। फिर मैं डिटरमाइन करूंगा कि अदर ऑडिटर का वर्क मैं क्या यूज ले सकता हूं, किस एक्सटेंट तक ले सकता हूं, बाद में मैं कोऑर्डिनेट कर लूंगा जो भी वर्क है सबको, ठीक है ना सर। तो उस हिसाब से अभी कुछ पॉइंट है जो मुझे लगता है जनरली एमसीक्यूज अभी केस सीनियर में आ सकते हैं, जनरली लोग छुड़वा भी देते हैं इनको, पर मैंने ना आयुष्य ने भयंकर पैराग्राफ में बहुत चीज़ें दे रखी थी, मैंने उनमें से कुछ पॉइंट उठाए अच्छे अच्छे जो लोग आगे कुछ छुड़वा देते हैं, पर चलो इसको अपन पढ़ते हैं। हाँ सर, सीएफएस के अंदर ना, सीएफएस में से बनता तो एसएफएस के सारे एसएफएस को लेके जोड़ दो तो सीएफएस बन गया, एस सीएफएस बन गया, पर उसके अंदर कुछ ऐसी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन भी होती है जो एसएफएस में ना हो, जो स्टैंड अलोन में ना हो, वो भी अपन को कुछ कुछ सीएफएस के अंदर डालनी होती है। अब ये समझो, सेकंड पॉइंट बोलता है कि ना आपकी समझो ये आप तो ग्रुप है, ये आपका ग्रुप है, अब इस ग्रुप की ना दो सब्सिडरी है ए और बी। आप जब कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाते हो तो आपको ना कुछ एडजस्टमेंट करने होते हैं, तो उस एडजस्टमेंट के हिसाब से ना इस स्टार्टिंग में इसके गुडविल निकल के आ रही है। यार अब मैं तुमको समझाऊंगा नहीं ना, इंड एस 110 103 में पुनः पढ़ लिया कि कंसोलिडेशन एडजस्टमेंट में इसके गुडविल निकल के आ रही है, इसके कैपिटल रिजर्व निकल के आ रहा है, ठीक है। तो अब क्या तुम इसको नेट ऑफ करके दिखा सकते हो क्या, ऐसा बात है? अगर एफआरएफ अलाउ करता है तो यहाँ पे अपना बस अपन को ऑडिट में बस ये देखना है कि अगर एफआरएफ मतलब इंड एस अगर अलाउ कर रहा है, जो भी फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क है अगर अलाउ करता है, तो इन दोनों को नेट ऑफ करके तुम दिखा सकते हो, गुडविल कैपिटल रिजर्व को नेट ऑफ करके दिखा सकते हो अगर एफआरएफ अलाउ करता है। क्या है भाई, अगर एफआरएफ अलाउ करता है, अलाउ करता है, इफ एफआरएफ अलाउ या फिर परमिट, ठीक है, अगर एफआरएफ करता है, प्रोवाइडेड जो भी नीचे नोट्स बनाओगे ना आप, नोट्स नोट्स टू अकाउंट्स दोगे, उन नोट्स टू अकाउंट में अलग से शो कर देना कि भाई इस सब्सिडी का कैपिटल रिजर्व इतना था, ए सब्सिडी का फलाना डिग्रा का, बी, बी सब्सिडी या जो भी सब्सिडी उसका गुडविल इतना था। नोट्स टू अकाउंट्स में अलग अलग दिखा देना, बाकी मेन बैलेंस शीट वगैरह के अंदर आप चाहो तो नेट ऑफ करके दिखा सकते हो, एफआरएफ परमिट, ये यही बोलता है।
अगर एनसीआई नॉन, जो नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट होते हैं ना, छोटे वाले बच्चे बिल्कुल छोटे छोटे से, अपन मेजर वाले बंदे, अपन तो जो एनसीआई होती है नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट वाले, उनके पास लॉस ज्यादा अलोकेट हो गया कि जो भी लॉस आ रहा है उनको, उनकी जितनी होल्डिंग थी उससे ज्यादा उनको लॉस अलोकेट हो गया समझो किसी सिचुएशन में, तो क्या करना है, तो जो भी अकाउंटिंग होगी रिलेवेंट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से वो कर लेना। आप देख लेना जो भी आप एडजस्टमेंट कर रहे हो कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट के लिए वो पेरेंट अप्रूव कर रहा है नहीं कर रहा है। प्लस आपको ना ऑफ बैलेंस शीट एंटिटीज भी चेक करनी है, डिफेक्टो कंट्रोल जो अपन ने पढ़ा कि असली में अपन ने उनकी होल्डिंग 10%, 5%, 2% या अपन ने उनके शेयर होल्डिंग नहीं कर रखे थे, पर किसी और रीजन की वजह से अपन उनको कंट्रोल कर रहे हैं। जैसे ऊपर क्वेश्चन पढ़ा था एक अपन ने कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को कंट्रोल कर रहे हैं क्योंकि हो सकता है उनके ऊपर कोई टेक्नोलॉजी अपन ने उनको दे रखी है, तो अपन डिसीजन मेकिंग खुद ले रहे तो भी सब्सिडी है, तो भी अपन को सीएफएस बनाना पड़ेगा। गुडविल जो भी कंसोलिडेशन की वजह से निकली उसको हर बार इंपेयरमेंट टेस्ट करना पड़ेगा कि इसको इंपेयर करना है क्या, बैलेंस शीट डेट पे हर बार देखना। गुडविल अगर फॉरेन करेंसी में निकली है, यूएसडी के अंदर निकली है, अपन तो आईएनआर में अकाउंट बनाते हैं, तो उसको फॉरेन करेंसी ट्रांसलेशन रिजर्व के हिसाब से आपको एडजस्ट कर देना। अगर हार्मोनाइज अकाउंटिंग पॉलिसी को हार्मोनाइज करना पॉसिबल नहीं है कोई भी सिचुएशन में कि आउट ऑफ इंडिया कोई दूसरी अकाउंटिंग पॉलिसी लगा रही है अपनी सब्सिडी, या फिर इंडिया के अंदर ही हर एक कंपनी के अलग अलग लो लगे हुए किसी पे कोई दूसरी अकाउंटिंग पॉलिसी लगा रही है, कोई दूसरी लगा रही है। अगर अकाउंटिंग पॉलिसी सबको ऐसे जनरली हार्मोनाइज करनी पड़ती है कि सबकी अकाउंटिंग पॉलिसी सेम करके सीएफएस बनाओ, पर अगर सबकी सब्सिडी वगैरह की सारी अकाउंटिंग पॉलिसी हार्मोनाइज अपन नहीं कर पा रहे हैं तो एएस 21 बोलता है कि ठीक है आप डिस्क्लोजर दे दो कि आपने क्या क्या नहीं करा और कौन सी सब्सिडी क्या अकाउंटिंग पॉलिसी लगाती है, इसका क्या इंपैक्ट आएगा। एएस 21 बोलता है कि एडिक्वेट डिस्क्लोजर, पर इंड एएस तो साफ मना कर देता है ना भाई एडजस्टमेंट रिक्वायर है कि आपको सीएफएस के अंदर एडजस्टमेंट करना ही पड़ेगा। मटेरियलिटी कंसीडरेशन, मटेरियल वाला लिखना पड़ेगा यहाँ पर। परमानेंट कंसोलिडेशन और एक और करंट पीरियड कंसोलिडेशन एडजस्टमेंट, दो तरह के एडजस्टमेंट जो अपने पढ़ाना। अब ये मेरे काम की चीजें खत्म हो गई भाई, एक लास्ट वाला टॉपिक और आएगा मेरे काम का, बाकी तुमको ऑलरेडी आता है। ये वाला मतलब ये तो आता है एटलीस्ट, इसके अंदर permanent consolidation, current period consolidation adjustment तुमको मेरे से ज्यादा अच्छा सा आता है। फाइनेंशियल रिपोर्टिंग पढ़ा हुआ है, Ind AS 110, Ind AS 103 business combination के अंदर भी आता है कि भाई जब अपन उसके अंदर बनाते हैं ना सीएफएस तो अपन को कुछ एडजस्टमेंट करने होते हैं। स्टार्टिंग के अंदर ही फर्स्ट नोट्स टू अकाउंट याद करो भाई, जनरली मैं तो ऐसे बनाता था सीएफएस कि फर्स्ट नोट्स टू अकाउंट में बनाता था कि पहले गुडविल निकली, कैपिटल रिजर्व निकल रहा है, तो गुडविल वन टाइम निकलता है ना, गुडविल कैपिटल रिजर्व हमेशा वन टाइम निकलता है, उसके बाद चेंज नहीं होता है कभी। चेंज एक ही सिचुएशन में होता है जब number of share holding majorly change हो गई हो, सब्सिक्वेंटली अपने डिस्पोज ऑफ कर दिए या फिर नहीं खरीद लिए तभी चेंज होता है। तो एक बार वन टाइम एडजस्टमेंट क्या हुआ, गुडविल कैपिटल रिजर्व निकालना, उसको बोलते हैं परमानेंट कंसोलिडेशन एडजस्टमेंट। कब चेंज होता है, जब अपन ने नंबर ऑफ शेयर या तो एक्वायर कर ली ज्यादा और या फिर कोई डिस्पोज ऑफ कर दिया, ठीक है। उसके अलावा बाकी होते हैं करंट पीरियड कंसोलिडेशन एडजस्टमेंट, वो अपन बाद में पढ़ेंगे। तो ये क्या होता है, जनरली फर्स्ट टाइम ही होता है या फिर जब सब्सिक्वेंटली अपन चेंज करते हैं शेयर होल्डिंग को तब निकलता है ये।
गुडविल और कैपिटल रिजर्व, और एक तो गुडविल कैपिटल रिजर्व कितना निकला, प्लस एक और कि कितना अमाउंट एनसीआई को अपन एट्रीब्यूट करेंगे, क्योंकि प्री एक्विजिशन जो रिजर्व होता है, प्री एक्विजिशन प्रॉफिट, अपन ने एक्वायर करने के पहले का प्रॉफिट, एक्वायर करने के पहले का प्रॉफिट पूरा उसका होगा एनसीआई का, एक्वायर करने के बाद का देखना पड़ेगा कि अब मेरा और उसका दोनों का होगा, तो वो एक्विजिशन एनसीआई को जो भी आप दे रहे हो ना माइनॉरिटी को, वो किससे निकाला। तो आपको जनरली अब ये एनसीआई को कितना देना है, यहाँ पे अपन ने डेट ऑफ एक्विजिशन ये है, तो इसके पहले का प्री होगा प्रॉफिट, प्री प्रॉफिट इसको कहलाएंगे ना, प्री रिजर्व प्रॉफिट वाला डिग्रा, ये पोस्ट होगा, तो प्री वाला तो पूरा का पूरा एनसीआई का होगा, पोस्ट वाला कुछ एनसीआई का होगा, कुछ मेरा होगा, दोनों का होगा। तो डेट ऑफ एक्विजिशन ध्यान से देखना, डेट ऑफ एक्विजिशन हमेशा ध्यान से देखना, बस वो देखना मेन, तो वही बोल रहा हूँ मैं। डेट ऑफ इन्वेस्टमेंट आपको ध्यान से देखनी पड़ेगी, कैसे वेरीफाई करोगे इसको, आपको प्री एक्विजिशन रिजर्व कितना है उसके लिए डेट ऑफ एक्विजिशन ध्यान से देखनी पड़ेगी, और फिर प्री एक्विजिशन रिजर्व ध्यान से अलोकेट करना पड़ेगा। ये डायग्राम मैंने तुमको इसलिए बनवाया था, अब तुम्हारे दिमाग में आ जाएगा इससे कि हाँ भाई डेट ऑफ एक्विजिशन मुझे ध्यान से देखनी पड़ेगी इन्वेस्टमेंट, और प्री और पोस्ट एक्विजिशन को मुझे ध्यान अलोकेट ध्यान से करना पड़ेगा। ये मैंने डायग्राम इसीलिए बनाया था तुमको याद कराने के लिए। प्री एक्विजिशन रिजर्व को प्रॉपरली अलोकेट करना पड़ेगा। प्लस मुझे देखना पड़ेगा कि मैंने बोला था ना कि चेंजेस कब होगा इसके अंदर, post goodwill generally one time में निकलता है ये, पर चेंज सॉरी पर चेंजेस पर चेंजेस कब होगा, या तो अपन ने सब्सिक्वेंटली कोई शेयर एक्वायर कर दिया, डिस्पोज ऑफ कर लिया तब। ओके, अब अपन ने पढ़ा था कंसोलिडेशन फाइनेंशियल स्टेटमेंट, अपन ने एक बार पढ़ लिया। उसके बाद अब करंट पीरियड फाइनेंशियल स्टेटमेंट पढ़ेंगे। सर अपन करंट पीरियड मतलब current period current period consolidation adjustment जो हर बार करते हैं अपन, हर बार कराते हैं, वो एक बार कराता है, वो हर बार क्या करते हैं, ये भी तुमको आता है, मेरी बताने की जरूरत ही नहीं है इसके अंदर, तो भाई तुम बिना फालतू देख रहे हो, बस तुमको आता है। क्या करते हो सीएफएस बनाते हो, याद करो, इंटर बैलेंस जो भी कंपनी के होते हैं आपस में उनको नॉक ऑफ करते हो ना, उनको इंटर बैलेंस के ट्रांस जो भी होते हैं उनको नॉक ऑफ करते हो तुम इंटर कंपनी ट्रांजेक्शंस को। फिर वो जैसे समझो डेट ले रखा था किसी ने, एक को लोन दे रखा था, एक ने लोन ले रखा था, उनको नॉक ऑफ करा, उस पे जो इंटरेस्ट है, उस पे जो इंटरेस्ट है वो इंटरेस्ट, अब मतलब लोन ले रखा था, लोन मतलब लोन बैलेंस शीट आइटम है, अब बैलेंस शीट का कुछ पी एंड एल आइटम भी होगा, तो उस पर जो इंटरेस्ट ले रखा था उस इंटरेस्ट को भी पी एंड एल में नॉक ऑफ करोगे। बैलेंस शीट को नॉक ऑफ कर दिया मैंने बैलेंस शीट आइटम को, फिर इंटरेस्ट इनकम को भी मैंने नॉक ऑफ कर दिया, दोनों को नॉक ऑफ कर दिया, वो कर दिया। फिर अगर किसी ने एक कंपनी ने दूसरी कंपनी को माल बेचा मतलब इंटर कंपनी, तो उस पर कुछ अनरियलाइज प्रॉफिट होता है, वो अनरियलाइज प्रॉफिट हटाते हो। अनरियलाइज प्रॉफिट के ऊपर कुछ डीटीए डीटीएल बनता है, वो डीटीए डीटीएल भी हटाते हो। प्लस अब जितना भी प्रॉफिट निकला है, प्रॉफिट निकला है वो प्रॉफिट को आप ना एनसीआई को देते हो और पेरेंट को देते हो, जो भी मेन उसका होल्डिंग है मतलब अपन उसको देते हो, ये सब करते हैं ना, बस वो ही है।
ये तो एक था कि जो बैलेंस शीट आइटम है कि ग्रुप इंट्रा ग्रुप जो भी इंट्रा ग्रुप इंडेटनेस था वो हटा दी। अब ये पी एंड एल आइटम है, इंट्रा ग्रुप इसी का पी एंड एल आइटम है कि इंटरेस्ट पेड मैनेजमेंट जो भी थी वो हटाता हूँ। मैंने किसी को माल बेचा है, असेट स्टॉक वगैरह किसी को बेची है, तो उस पर कोई भी प्रॉफिट हुआ अनरियलाइज प्रॉफिट, वो अनरियलाइज प्रॉफिट हटाऊंगा। अनरियलाइज प्रॉफिट पे कोई डीटी डीएल भी बनेगा, डेफर्ड टैक्स वगैरह जो प्रॉफिट एलिमिनेशन पे बनेगी, या फिर कोई भी टेम्परेरी डिफरेंस की वजह से डीटी डिटेल बनेगी, वो भी हटाऊंगा। डीटी डिटेल के दो पॉइंट आ जाएंगे यहाँ पे, ठीक है। तो ये बहुत बेसिक बेसिक है, ये लिंक होते जा रहे हैं आपस के अंदर। प्लस मुझे देखना पड़ेगा माइनॉरिटी एनसीआई को, एनसीआई को कितना अलोकेट करना पड़ेगा वो एक्विजिशन रिजर्व प्रॉफिट वगैरह के अंदर, वो देखना पड़ेगा, ठीक है सर। ये हो गया। बाकी सब्सिक्वेंट इवेंट वाला मैं पॉइंट बाद में पढ़ाता हूँ, बाकी इतने पॉइंट याद करने की जरूरत नहीं है, तो बहुत ज्यादा पॉइंट हो गए, केवल पाँच छह पॉइंट याद करने, बाकी सारे रीड करने। मैक्सिमम क्वेश्चन कितने का आएगा, पाँच छह मार्क्स का आएगा, तो मैक्सिमम पाँच छह पॉइंट याद रखने, बाकी रीड जरूर करना। तो सब्सिक्वेंट इवेंट चेक करने पड़ेंगे, मतलब एडजस्टिंग इवेंट नॉन एडजस्टिंग हुए नहीं हुए, बाद में आएगा, बस ये पॉइंट में पढ़ाता हूँ। तो माइनॉरिटी इंटरेस्ट प्लस मैंने ऊपर तुमको बोला था तीन पॉइंट ऊपर अलग से याद करने के लिए बोला था, कंसोलिडेशन एडजस्टमेंट चेक करने पड़ेंगे, बाहर की सब्सिडी है तो अकाउंटिंग पॉलिसी हार्मोनाइज करनी पड़ेगी, गैप कन्वर्जन करना पड़ेगा, वो ही सारे अकाउंटिंग पॉलिसी हार्मोनाइज करनी पड़ेगी, गैप कन्वर्जन करने पड़ेंगे, फॉरेन कंपोनेंट फॉरेन कंपोनेंट है तो वो ही वाले पॉइंट है, ठीक है सर। बहुत बेसिक बेसिक थे ये वाला। अब जो भी अपन एडजस्टमेंट कर रहे हैं ना सीएफएस बनाने के लिए, जितने सारे अपन अपन ऊपर जो एडजस्टमेंट पड़े उसको ना मेमोरेंडम में रिकॉर्ड करते हैं। किसमें, एक मेमोरेंडम, एमसीक्यू पॉइंट आ सकता है, एक मेमोरेंडम बनता है मतलब बुक टाइप, उस मेमोरेंडम में लिखते हैं कि हमने कंसोलिडेशन बनाते वक्त, सीएफएस बनाते वक्त क्या क्या एडजस्टमेंट करा, डिफरेंस क्या क्या है सीएफएस डेट और कंपोनेंट फाइनेंशियल स्टेटमेंट डेट के अंदर। मतलब अगर कोई भी डिफरेंस है कि सीएफएस अलग डेट पे बन रहा है, कंपोनेंट फाइनेंशियल स्टेटमेंट अलग डेट पे बन रहा है। अज्यूम करो कंपोनेंट के अंदर, कंपोनेंट का जो सीएफएस डेट थी ना वो इकतीस दिसंबर थी, इकतीस दिसंबर को उसने कंपोनेंट ने अपना एसएफएस बना लिया था, कंपोनेंट ने अपना एसएफएस बना लिया था कंपोनेंट ने। अब पर जो अपन सीएफएस बना रहे हैं इंडिया के हिसाब से तो इकतीस मार्च को बनना चाहिए, इकतीस मार्च, तो इसमें क्या टाइम गैप बन गया, टाइम गैप बन गया इसके बीच में, तो सीएफएस की डेट अलग है, कंपोनेंट की डेट अलग है। अगर तो अब यहाँ पे ये बोलता है कि सीएफएस और उसकी डेट अलग अलग है, अगर अलग इन डेज इन डेज बोलता है कि मैक्सिमम तीन महीने तक का गैप है ना तो तो हम झेल लेंगे, मतलब तीन महीने का गैप है तो आप एक काम करो, इसके आगे के जो भी सब्सिक्वेंट इवेंट है ना वो थोड़े बहुत एडजस्ट करके इधर इनकॉर्पोरेट हम कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं, नया पूरा का पूरा मत बनाओ, ये वाला एसएफएस प्लस तीन महीने के जो भी सब्सिक्वेंट इवेंट है उनको एडजस्ट करके हम सीएफएस बना देंगे, ठीक है। ये बोलता है तीन महीने वाला बोलता है इन डेज, पर एस बोलता है कि ठीक है हम छह महीने तक का गैप भी झेल लेंगे, छह महीने तक का गैप भी झेल लेंगे, पर अगर इससे भी ज्यादा डिफरेंस हुआ तीन महीने छह महीने ज्यादा, तो हम ये गैप नहीं झेलने वाले, पूरा का पूरा नया एसएफएस, नया स्टैंडअलोन फाइनेंशियल स्टेटमेंट पूरा का पूरा बना के दो हमको इकतीस मार्च तक का पूरा का पूरा, तो तीन महीने छह महीने तक का तो, तो हम छोटा मोटा एडजस्टमेंट करके डाल देंगे, वरना अगर इससे भी ज्यादा गैप है तो आपको पूरा का पूरा दो। तो इन डेज के अंदर तीन महीना है और एस के अंदर छह महीना है, ठीक है ना। और बाकी सीएफएस का जो भी ऑडिटर है, जो पप्पू भी अपने सीएफएस के ऑडिट कर रहे हैं, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि इन दोनों के बीच में जो भी डिफरेंस आया सब्सिक्वेंट इवेंट का, कंपोनेंट डेट के बीच में और सीएफएस डेट के बीच में, उसके बीच में क्या क्या इवेंट हुए वो सारे चेक करने पड़ेंगे उसको, तो सब्सिक्वेंट इवेंट उसको चेक करने पड़ेंगे।
अब कुछ डिस्क्लोजर है भाई जो सीएफएस में रिक्वायर नहीं होते हैं। कुछ डिस्क्लोजर क्या है भाई साहब जो सीएफएस के अंदर रिक्वायर नहीं होते हैं, मतलब स्टैंडअलोन फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अंदर तो डिस्क्लोजर दे रखे थे, पर आप जब सीएफएस बनाओगे ना उसमें उन डिस्क्लोजर की रिक्वायरमेंट नहीं है। भाई साहब कौन कौन से डिस्क्लोजर है ऐसे? कुछ डिस्क्लोजर है सर ऐसे, ये वाले डिस्क्लोजर है। पहले इसकी ट्रिक देख लेते हैं कि ये वाले डिस्क्लोजर ना जब आप एसएफएस बना रहे हो स्टैंडअलोन फाइनेंशियल स्टेटमेंट तब वो डिस्क्लोजर देने, जब सीएफएस बना रहे हो तो इतने डिस्क्लोजर की जरूरत नहीं है, केवल रिलेवेंट डिस्क्लोजर दे दो हमको काफी है, तो ये ये नहीं देने। कौन कौन से? आजकल जो छोटे मोटे एमएसएमई होते हैं ना, micro micro small इसमें इस माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस, तो आजकल छोटे छोटे एमएसएमई होते हैं ना, वो भी शेयर्स इशू कर देते हैं और पैसा उठा लेते हैं, मनी ले लेते हैं फॉरेन इन्वेस्टर से, वो भी किससे? फॉरेन इन्वेस्टर से। आजकल छोटे छोटे एमएसएमई होते हैं ना, छोटे छोटे चिंदी बिंदी, वो भी आजकल शेयर इशू करके पैसा उठा लेते हैं, मतलब मनी उठा लेते हैं फॉरेन इन्वेस्टर से। एमएसएमई शेयर इशू करके पैसा उठा लेते हैं फॉरेन इन्वेस्टर से। अब उनको फॉरेन करेंसी में डिविडेंड देना पड़ेगा, अब उनको फॉरेन करेंसी में डिविडेंड देना पड़ता है, अब उनको फॉरेन करेंसी में डिविडेंड देना पड़ता है। पर जो फॉरेन करेंसी में डिविडेंड दे रहे हैं ना, उससे एक चीज अच्छी है, अपन फॉरेन करेंसी में ही एक्सपेंडिचर कर सकते हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सकते हैं, फॉरेन करेंसी में अर्न भी कर सकते हैं। मतलब क्योंकि फॉरेन करेंसी थी अपन उनको डिविडेंड दे दिया, पर अगर वो फॉरेन करेंसी को अपन डिविडेंड ना देते तो उस फॉरेन करेंसी से अपन एक्सपेंडिचर कर सकते थे, इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सकते थे, फॉरेन करेंसी से अर्न कर सकते थे। तो भाई आजकल के जो एमएसएमई है ना, वो भी आजकल शेयर इशू शेयर इशू करके पैसा उठा लेते हैं, पैसा उठा लेते हैं, वो भी फॉरेन इन्वेस्टर से, वो भी फॉरेन इन्वेस्टर से। अगर वो फॉरेन, अब उनको फॉरेन करेंसी में डिविडेंड देना पड़ेगा, फॉरेन करेंसी में डिविडेंड देना पड़ेगा। अगर उनको डिविडेंड नहीं देते तो अपन फॉरेन करेंसी में एक्सपेंडिचर कर सकते हैं, फॉरेन करेंसी से इंपोर्ट कर सकते थे, एक्सपोर्ट कर सकते थे और फॉरेन करेंसी से पैसा कमा सकते थे, इंपोर्ट एक्सपोर्ट करके फॉरेन करेंसी से पैसा अर्न कर सकते। ठीक है, ये इसके पॉइंट मैंने हाईलाइट करा दिया। तो disclosure related to MSME act के कुछ डिस्क्लोजर होते हैं वो अपन को यहाँ पे नहीं देना है सीएफएस बनाते वक्त। प्लस बोनस शेयर किस सोर्स से इशू करे, बोनस शेयर इशू करने के सोर्स होते हैं ना कि capitalisation of reserve, security premium, फलाना ढिकरा, किससे करे वो मत बताओ। कि तुमने पैसा जो भी उठाया वो उसको कहाँ पे यूटिलाइज करा, कहीं डाइवर्ट तो नहीं कराना, वो भी मत बताओ। स्टेटमेंट ऑफ इन्वेस्टमेंट पूरा का पूरा देना नहीं होगा आपको कि इन्वेस्टमेंट कहाँ कहाँ पे कर रखा है मैंने, कैसे कैसे कर रखा है, वो स्टेटमेंट इन्वेस्टमेंट आपको नहीं देना होगा। आपने कितना during the year foreign currency में डिविडेंड आपने रेमिट करा है बाहर किसी को, वो भी नहीं बताना होगा। आपने एक्सपेंडिचर कितना करा है फॉरेन करेंसी में, वो भी नहीं बताना है। आपने कितना import import calculated on CIF, CIF पे कुछ इंपोर्ट कैलकुलेट करके बताना होता है, जो भी चीज़ आपने इंपोर्ट करी है वो सीआईएफ बेसिस पे क्या क्या वैल्यू है raw material component capital goods की, वो भी आपको नहीं बताना है। इंपोर्टेड रॉ मटेरियल, अगर आप कोई चीज़ को इंपोर्टेड रॉ मटेरियल को कंज्यूम करा रहे हो तो कोई भी माल बनाने के लिए क्या आपने कुछ इंपोर्ट करा है और कुछ आप इन हाउस यूज कर रहे हो, कुछ आप इन हाउस मतलब इंडिया का यूज ले रहे हो, तो आपको इंडिया का कुछ परसेंट बताना होता है कि इंडिया का कितना परसेंटेज है और फॉरेन से मंगाया इंपोर्टेड उसका कितना परसेंटेज है अपने फाइनल गुड्स के अंदर, तो वो भी आपको नहीं बताना है। आपने कितनी अर्निंग करी है फॉरेन एक्सचेंज की वो नहीं बतानी है, गुड्स को एक्सपोर्ट करके रॉयल्टी नो इंटरेस्ट डिविडेंड आपको इसे नहीं बताना है।
अब कुछ एडिशनल डिस्क्लोजर, ऊपर डिस्क्लोजर तो नहीं बताने थे, पर कुछ एडिशनल डिस्क्लोजर सीएफएस में देने हैं। ऊपर तो बोला कि ये नहीं देना है और अपन को, पर इसके अंदर कुछ सीएफएस के अंदर कुछ एडिशनल डिस्क्लोजर इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी विद रिस्पेक्ट टू कंपोनेंट। बहुत बेसिक है, कंपोनेंट के एसेट कितने हैं। अब देखो तुम समझो कौन सा बना रहे हो, सीएफएस बना रहे हो, यहाँ पे इसका ए सब्सिडी थी, बी थी, सी डी, तो ए बी सी डी इनके सबके अपने असेट होंगे, इनके सबका पी एंड एल होगा, इनका सबका ओसीआई होगा, ओसीआई एसेट पी एंड एल, तो इन सबका परसेंट बता दोगे। सीएफएस में ये असेट कंट्रीब्यूट करता है पच्चीस परसेंट, ये कंट्रीब्यूट करता है बीस परसेंट करता है दस परसेंट, रिमेनिंग ये करता है पी एंड एल बीस परसेंट। ए का कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट का कितना, कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट कितना देता है, मतलब इनके असेट के कितने कितने परसेंट है, पी एंड एल कितने कितने परसेंट है, ओसीआई के कितने कितने परसेंट है सीएफएस के कंपेरिजन में इंडिविजुअली, तो वो आपको बताना है, बस वही है यहाँ पे। Amount of net asset and net amount of net asset and net percentage percentage, ठीक है। Share of P and L as percent to the CFS, share of OCI, P and L asset और ओसीआई, ये देना आपको शेयर। मैनेजमेंट रिप्रेजेंटेशन, अभी बोला रिप्रेजेंटेशन लेनी है, क्वेश्चन है आईसीएसएम का कि भाई जब भी सीएफएस होल की आप ऑडिट कर रहे हो तो मैनेजमेंट से कुछ रिप्रेजेंटेशन ले लो, मैनेजमेंट रिप्रेजेंटेशन ले लो। मैनेजमेंट से रिप्रेजेंटेशन लिखा के क्या क्या लेना है अपन को, मैनेजमेंट से रिप्रेजेंटेशन उठा के आपको लिख के लेना है मैनेजमेंट से कि भाई, मैनेजमेंट से रिप्रेजेंटेशन लेंगे कि भाई हर सेगमेंट को आइडेंटिफाई करके कंप्लीट एफएस बना रहे हो ना, उनसे लिखवा के कंफर्म करा लेंगे मैनेजमेंट से कि भाई आप सारे सेगमेंट को कंप्लीटली आइडेंटिफाई करके एफएस बना रहे हो ना, सारे सेगमेंट को आइडेंटिफाई करके कंप्लीट एफएस बना रहे हो ना, क्योंकि भाई ना रिलेटेड पार्टी, क्योंकि जितनी भी सब्सिडी वगैरह वो रिलेटेड पार्टी है, तो एडजस्टमेंट रिस्की हो सकते हैं, तो एडजस्टमेंट रिस्की हो सकते हैं, ध्यान से बनाना, उससे पूरा कंफर्म करा के सब लिखा लेंगे कि हाँ भाई इसने सारे सेगमेंट को आइडेंटिफाई करके कंप्लीट एफएस बनाया है, सारे सेगमेंट को आइडेंटिफाई करके इसने कंप्लीट एफएस बनाया, सारे सेगमेंट को आइडेंटिफाई करके इसने कंप्लीट एफएस बनाया, क्योंकि सही रिलेटेड पार्टी है तो एडजस्टमेंट रिस्की हो सकता है। सारे सेगमेंट को आइडेंटिफाई करके कंप्लीट एफएस बनाया, सारे सेगमेंट को आइडेंटिफाई करके इसने कंप्लीट एफएस बनाया, क्योंकि ये सारी रिलेटेड पार्टी है तो एडजस्टमेंट रिस्की हो सकते हैं। ठीक है, ये टू पॉइंट वन है, थ्री है, फोर है। तो कंप्लीट कंप्लीट कंपोनेंट, जितने भी सारे कंपोनेंट तो हमने सारे आइडेंटिफाई कर लिए हैं, मैनेजमेंट बोलेगा, प्लस कौन कौन से रिपोर्टेबल सेगमेंट है इसके अंदर, किस किस रिपोर्टिंग है कि अब अपने पढ़ा था ना वो कौन सा इंडेक्स है, मेरे को याद नहीं आ रहा, इंडेक्स के अंदर है ना कि दस परसेंट अगर असेट बढ़ गई, दस परसेंट असेट है, दस परसेंट इनकम है, तो आपको रिपोर्टिंग करना पड़ेगा, तो वो रिपोर्टेबल सेगमेंट कौन कौन से वो आइडेंटिफाई कर लिया। Related party, related party transaction सारे आइडेंटिफाई कर लिए अपन ने, ठीक है, तो आ, सारे सेगमेंट को आइडेंटिफाई करके कंप्लीटली सीएफएस बना दिया, क्योंकि वो रिलेटेड पार्टी है, सारी सारी रिलेटेड पार्टी है तो एडजस्टमेंट रिस्की होगा। एडजस्टमेंट मतलब completeness of permanent and consolidation, adjustment होगी, अपन ने चेक कर लिया। अब फाइनल अपना टॉपिक है ऑडिट कंसिडरेशन एंड रिपोर्टिंग, जो बहुत इंपॉर्टेंट भी और बहुत ईजी भी है।
बहुत ईजी है, ये बहुत ईजी है, पर इंपॉर्टेंट भी बराबर है कि जब भी ना parent auditor is also auditor of all its component. Parent auditor है ना वो ही सारे कंपोनेंट का ऑडिटर है। जो पेरेंट का ऑडिटर है ना, जो पप्पा, जो अपने यहाँ पे बोला था कि यहाँ पे ग्रुप कंपनी कौन थी, रिलायंस, इसके यहाँ पे ए बी सी कंपोनेंट है। तो यहाँ पे जो पेरेंट कौन हुआ, रिलायंस, तो ये पप्पू भैया ही पेरेंट की ऑडिट कर रहे हैं और पप्पू भैया ही कंपोनेंट की ऑडिट कर रहे हैं। ठीक है, कर सकते हैं ना, क्या दिक्कत है, ए बी सी, तो कंपोनेंट की ऑडिट भी कर रहे हैं, पेरेंट की ऑडिट भी कर रहे हैं। तो आपको क्या रिपोर्ट में क्या एडिशनल चीज देखनी होगी, कुछ नहीं, आपको बस बताना है कि सीएफएस जो बनाया ना उस केस के अंदर आपका अच्छी खासी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। आप बताओ कि सीएफएस बिल्कुल ट्रू एंड फेयर बनाया, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से बनाया, पूरा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से बनाया, ट्रू एंड फेयर बनाया, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से बनाया, ट्रू एंड फेयर बनाया, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से बनाया। आपको बताना है कि आपने सारे प्रिंसिपल प्रोसीजर लगा लिए कि हाँ भाई जो सीएफएस बना है ना वो पूरा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से बना है, अगर कहीं पे भी डिपार्चर है तो एडिक्वेट डिस्क्लोजर दे देना। आपको क्या करना है, आपको बताना है जो सीएफएस बना है वो एज पर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बना है, एज पर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बना है, कहीं पे भी डिपार्चर हुआ तो आप डिस्क्लोजर देना। तो मतलब एज पर एस बना है, कोई भी डिपार्चर है तो मैंने डिस्क्लोजर दे दिया है, ठीक है। तो एज पर एस बना है, प्लस वो बिल्कुल ट्रू एंड फेयर है, मुझे ओपिनियन में देना है, प्लस वो बिल्कुल ट्रू एंड फेयर है, मुझे ओपिनियन में देना है। बेसिक चीज है, एस के हिसाब से बना और वो ट्रू एंड फेयर है, एस के हिसाब से बना और वो ट्रू एंड फेयर है। यहाँ पे एक काम करो, तुम लिख दो, बहुत बेसिक यहाँ से याद आ जाएगा, एस के हिसाब से बना है, पूरा लिख लो, एस के हिसाब से बना है एंड ट्रू एंड फेयर है, एस के हिसाब से बना है एंड ट्रू एंड फेयर है। बस यहाँ पे आंसर खत्म हो जाता है। क्या मेरे को ओपिनियन देना है कि क्या C F S true and fair है, क्या सी एफ एस में balance sheet, P and L, cash flow, ये सब कुछ सारे ट्रू एंड फेयर है या नहीं है, ठीक है। तो ये ट्रू एंड फेयर है, ये इसके हिसाब से बना है, ये ट्रू एंड फेयर है कि भाई कैश फ्लो भी ट्रू एंड फेयर होना चाहिए। पर जब पेरेंट का ऑडिटर सेम ना हो कंपोनेंट के ऑडिटर के हिसाब से, मतलब कंपोनेंट का ऑडिटर यहाँ पे कंपोनेंट का ऑडिटर अलग थे और पेरेंट का ऑडिटर अलग था, तो अपन ने पढ़ा था ना भाई ऐसे 600 लगता है उस केस के अंदर, ऐसे 600 लगता है, ऐसे 600 लगता है उस केस के अंदर कि अपन using the work of another auditor, तो ऐसे 600 की जो भी रिक्वायरमेंट है कि आप अनदर ऑडिटर का वर्क फॉलो यूज कर रहे हो तो ऐसे 600 लगेगा using the work of another auditor. ऐसे 600 ये तो बोलता है कि जब भी आप दूसरे ऑडिटर का काम यूज लेते हो तो आपको क्या क्या चीजें फॉलो करनी है, तो वो सारी चीजें आपको फॉलो करनी पड़ेगी जब भी आप दूसरे ऑडिटर का वर्क यूज ले रहे हो, ठीक है ना सर। प्लस एक और रिक्वायरमेंट होती है ऐसे 706 के हिसाब से जो बोलता है ईओएम ओएम पेरा, कि ऑडिट रिपोर्ट के अंदर, ऑडिट रिपोर्ट के अंदर ना अपन को कुछ दो पेरा अलग से डालने होते हैं। क्वालिफिकेशन नहीं, क्वालिफिकेशन अलग होता है कि अपन को बस एडिशनल डिस्क्लोजर देने होते हैं ऑडिट रिपोर्ट के अंदर कि भाई उसके अंदर एक अदर मैटर पैराग्राफ में अपन को बताना होता है, अदर मैटर पैराग्राफ में अपन को बताना होता है, अगर आपको याद नहीं आ रहा हो तो याद करो कि अदर मैटर पैराग्राफ में अपन को ये बताना होता है कि भाई ये जो इसके कंपोनेंट है ना उसकी ऑडिट मैंने नहीं करी है, दूसरों ने करी है, मतलब कितने मैग्नीट्यूड के यहाँ भाई पचास परसेंट पचास करोड़ इतना इसका कंपोनेंट है नेट असेट वाला, इसकी ऑडिट दूसरे ने करी है। मैं ये नहीं बोल रहा, मतलब उसको बता देना कि गलत नहीं है, मैं ऐसा नहीं बोल रहा, बस मैं तो बता रहा हूँ कि दूसरे ने करी है, तुम्हारी इंफॉर्मेशन के लिए बता रहा हूँ, ऐसा नहीं कि मैं क्वालिफिकेशन दे रहा हूँ, बस मैं तो बता रहा हूँ कि दूसरे ने करी है, तो मेरे माथे मत पड़ना कभी भी, तो बस इतना मुझे बताना है वहां पर। तो एक तो ऐसे छह सौ फॉलो करना है, तो ऐसे सात सौ छह बोलता है कि अदर ऑडिटर ने कितनी ऑडिट करी है उसको डिस्क्लोज करना, उसका रेफरेंस देना है, magnitude of portion, magnitude of portion की पचास परसेंट अस्सी परसेंट कितना है उसका पार्ट अदर ऑडिटर ने ऑडिट करा है सीएफएस का।
प्लस ये जो मैं रेफरेंस दे रहा हूँ कि अदर ऑडिटर ने ऑडिट कर रहा है, ये क्वालिफिकेशन नहीं दे रहा हूँ मैं, क्वालिफिकेशन बस मैं बता रहा हूँ कि डिवीजन ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी है ये, कि यहाँ पे पेरेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरी है, सब्सिडी की रिस्पॉन्सिबिलिटी उसकी, बस इतना काम कर रहा हूँ। ऊपर वाले के अंदर तो बिल्कुल accounting standard true and fair है, अगर मैंने मैं ऑडिट कर रहा हूँ, आगे इसके अंदर ऐसे छः ऐसे सात सौ छः। अब ये भी अच्छा है कि भाई ना फ्रेमवर्क डिफरेंट है, फाइनेंशियल फ्रेमवर्क कि मेरी जो फॉरेन की सब्सिडी हो तो I F R S U S GAAP follow कर रही है, पर मेरे को चाहिए इंड एएस के अंदर अकाउंट्स, तो अब दो केस हो सकते हैं, इंड एएस में चाहिए अकाउंट, तो अब दो केस क्या हो सकते हैं कि या तो मैं ना उस सब्सिडी, या तो मैं पेरेंट, या तो मैं पेरेंट एक प्रोसेस कर ले या फिर सब्सिडी कर ले चेंज, क्या उसने बनाए थे अकाउंट आईएफआरएस में, उसने बनाए थे अकाउंट्स आईएफआरएस में, तो अब मैं पेरेंट आईएफआरएस के अकाउंट उससे मंगा लूंगा और उसको कन्वर्ट कर लूंगा इंड एएस में, तो वो जो भी ऑडिटर होगा पेरेंट ऑडिटर, पेरेंट ऑडिटर चेक कर लेगा। कौन चेक करेगा? पेरेंट ऑडिटर कि हाँ भाई कन्वर्जन सही से करा है, पेरेंट ऑडिटर चेक कर लेगा कि हाँ भाई कन्वर्जन सही से करा है, तो मैंने आईएफआर से लेके पेरेंट ने खुद ने कन्वर्ट, या फिर सब्सिडरी को ही, सब्सिडरी को अपन अपने पास कोई ग्रुप अकाउंटिंग का मैनुअल होगा कि पूरे ग्रुप की अकाउंटिंग कैसी होगी, तो वो ग्रुप अकाउंटिंग मैनुअल सब्सिडरी को भेज देंगे, मतलब एक तरीके से इंड एएस की जितनी भी चीजें वो भेज देंगे कि ग्रुप अकाउंटिंग मैनुअल कैसा है, और सब्सिडरी को बोलेंगे कि तू मेरे को इस ग्रुप अकाउंटिंग मैनुअल के हिसाब से न्यू एफएस बना के दे, न्यू एफएस बना के दे। फिर जो भी न्यू एफएस बनाएगा वो वो कंपोनेंट का ऑडिटर चेक कर लेगा, कंपोनेंट का ऑडिटर, फिर वो अपन को भेज देगा, फिर वो अपन को भेज देगा। ठीक है, तो पेरेंट यहाँ पे एक था कि पेरेंट कन्वर्ट कर रहा है और पेरेंट ऑडिटर चेक कर रहा है, पर यहाँ पे सब्सिडी को ग्रुप अकाउंटिंग मैनुअल भेज देगा कि हमको न्यू एफएस बना के दे इंड एएस के हिसाब से, और उसको कंपोनेंट ऑडिटर चेक कर लेगा कि हाँ भाई जो भी एफएस बनाया है वो ग्रुप अकाउंटिंग मैनुअल के हिसाब से ही बनाया है। तो दोनों केस हो गया, क्या तो पेरेंट खुद कन्वर्ट कर लेगा कंपोनेंट ऑडिटर फाइनेंशियल स्टेटमेंट को, फिर वो प्रिंसिपल ऑडिटर उसको चेक कर लेगा, या फिर ना कंपोनेंट खुद एफएस बना एफएस बना लेगा ग्रुप अकाउंटिंग मैनुअल के हिसाब से, और वो लोकल कंपोनेंट ऑडिटर देख लेगा कि यहाँ पे ग्रुप अकाउंटिंग मैनुअल के हिसाब से ही बनाया है, और बाकी फिर जो ग्रुप अकाउंटिंग पॉलिसीज वगैरह के हिसाब से वो बना लेंगे फिर वो अपना एस सी एफ एस। वहाँ ऊपर वाले में अपने बड़ा आईएफआरएस अलग थे। अब ना जो एसएस होते हैं ना अपने standard on auditing, standard on auditing, वो भी यहाँ पे अपने इंडिया के स्टैंडर्ड ऑडिटिंग होते हैं। अब आउट ऑफ इंडिया सबके सब कंट्री के अलग अलग होते हैं। जैसे जनरली होता है आईसा, जनरली क्या होता है आईसा लगते हैं, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑडिटिंग, ये लगते हैं जनरली दुबई, यूके, फलां डिग्री इधर यहाँ पे ये लगते हैं आईसा। तो अगर इस ऑडिट की मतलब जो कंपोनेंट का ऑडिटर था वो आईसा फॉलो करके ऑडिट कर रहा है, ऐसे नहीं कर रहा, और दोनों के बीच में कुछ कॉन्फ्लिक्टिंग रिक्वायरमेंट है तो, तो भाई ये नहीं चलेगा, ये नहीं चलेंगे। आईएफआरएस तो फिर भी हमने झेल लिया, उसको कन्वर्ट कर दिया, ये नहीं चलेंगे। इंडिया के हिसाब से जो स्टैंडर्ड ऑडिटिंग है वो फॉलो करके ही करना पड़ेगा।
Should also should also audited under framework of Indian Indian में जो generally accepted accounting auditing standard है उसके हिसाब से भी ऑडिट करनी पड़ेगी, मतलब स्टैंडर्ड ऑडिटिंग के हिसाब से भी करनी ही करनी पड़ेगी। अगर कोई भी कंपोनेंट है तो उसको बोलो वहाँ पे कि इंडिया के हिसाब से भी तो ऑडिट करो। कोई कंपोनेंट ऑडिटेड ही नहीं है तो कुछ भी नहीं, हम मॉडिफाई कर देंगे अपनी रिपोर्ट या फिर बता देंगे कि इतना हद तक का कंपोनेंट, इतनी मटेरियलिटी या फिर इतने अमाउंट का कंपोनेंट मॉडिफाइड नहीं है, इतनी क्वांटिटी है उसकी, और ये ये क्वालिटेटिव एस्पेक्ट है, ये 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 अकाउंटिंग पॉलिसी फॉलो करता है, इतने हमारे प्रोजेक्ट है, क्वालिटेटिव चीज़ बता देंगे, और क्वांटिटेटिव में बता देंगे कि हाँ इतना रेवेन्यू देता है, इतना असेट फलाना डिग्रा, और इसको हमने ऑडिट नहीं करा है। बस बेसिक चीज़ है। अगर कोई अनऑडिटेड रहा है तो बताएंगे कि अनऑडिटेड कंपोनेंट में पॉसिबल मॉडिफिकेशन हो करना है क्या हमको, कि भाई बहुत भयंकर कंपोनेंट है, बहुत मटेरियल था वो ही अनऑडिटेड है, वो उसी को ऑडिट नहीं करा, उस कंपोनेंट को किसी ने ऑडिट नहीं करा, तो, तो भाई अगर भयंकर वाला है तो मॉडिफिकेशन देनी पड़ेगी, छोटा मोटा है चिंदी मिंदी है तो छोड़ दो, ठीक है अनऑडिटेड चल जाएगा। तो ऑडिटर को दोनों देखना पड़ेगा, qualitative aspect and quantitative factor, दोनों उसको ऑडिटर को देखना पड़ेगा जब भी वो इफेक्ट देखेगा उस अमाउंट का कि जो अनऑडिटेड है, ठीक है। उसको क्वालिटेटिव फैक्टर क्वांटिटेटिव फैक्टर दोनों चेक करने पड़ेंगे। ऐसे 705 के हिसाब से, ऐसे 705 बोलता है ना मॉडिफिकेशन के लिए वो। ये ऊपर वाले के हिसाब से क्वेश्चन है कि दो सब्सिडरी थी आउटसाइड इंडिया थी, उन्होंने अपने हिसाब से अकाउंटिंग प्रिंसिपल के हिसाब से बनाया है, मतलब IFRS दूसरा था, मतलब उनका फ्रेमवर्क दूसरा था, तो एक तो वो पॉइंट लिख देना कि फ्रेमवर्क को कन्वर्ट करना पड़ेगा, फलाना करना पड़ेगा, वो ठीक है। तो अब उसको एक ड्राफ्ट बताओ तुम ऑडिट रिपोर्ट में क्या एक ड्राफ्ट दोगे, कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट जब तो ऑडिट रिपोर्ट बनाओगे तो क्या ड्राफ्ट दोगे। एक तो अदर ऑडिटर था, उसकी ऑडिट दूसरे कंपोनेंट ने करी थी, उसको बताना पड़ेगा कि ऐसे 706 के हिसाब से इतना पोर्शन की दूसरे ने ऑडिट कराया, सेट इतनी है, इसकी लायबिलिटी इतनी है, रिवेन्यू इतना है, तो अदर मैटर पैराग्राफ में उसको बताना पड़ेगा कि इतने की ऑडिट दूसरे ने करी है, मैंने नहीं करी है। तो अब वो अदर मैटर पैराग्राफ के अंदर क्या ड्राफ्ट दोगे तुम, इस ड्राफ्ट में आपको देना पड़ेगा कि वी डिड नॉट ऑडिट, हमने इस एफएस की ऑडिट नहीं करी जिसकी आज सब्सिडी थी, उनकी टोटल असेट इतनी थी, टोटल रेवेन्यू इतना था, ये दूसरे ऑडिटर ने ऑडिट करी है, इसका अमाउंट ये है, फलां डिग्रा है, हमारे हिसाब से कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है ना CFS वो बिल्कुल सही है, प्लस हमारा ओपिनियन जो भी है हम केवल CFS पे दे रहे हैं कि जो भी कन्वर्जन एडजस्टमेंट और CFS बनाया वो बिल्कुल सही है। हालांकि हम ये नहीं बोले कि बाकी गलत है, मतलब हम मॉडिफाई नहीं कर रहे, हम मॉडिफाई नहीं कर रहे, बस हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है कंपोनेंट को लेकर। इसी के एडजस्टमेंट की लैंग्वेज में पढ़ लें। चलो सर ये भी अपना हो गया है। अब बस आप youtube channel सब्सक्राइब कर लेना याद से, आपको बाकी वीडियोस भी मिलने वाली है, प्लस कुछ इनोवेटिव आपको टेक्नोलॉजी ट्रिक्स भी आपको मिलने वाली है याद करने के लिए, वो भी मिल जाएगी। मैं आपको बहुत सारे नोट्स Telegram Channel पे दे देता हूँ फ्री के अंदर। Telegram Channel आप नीचे में डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दूंगा, फ्री में बहुत सारे नोट्स आपको मिल जाएंगे, जाके देख लेना क्या क्या शेयर करे हुए हैं। प्लस आपको अगर ये बुक परचेस करनी है, जो आपने देख लिया कि ऊपर सुंदर सी बुक पूरी हार्ड कॉपी में वगैरह के अंदर आपको परचेस करनी है तो नीचे मैं लिंक दे दूंगा, आप चाहो तो वो भी परचेस कर सकते हो। और तो बस, और तो क्या बताऊं मैं आपको। चलो done, tata bye bye, see you.